Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए कक्षा बारह के लिए राजनीति विज्ञान की पाठ्य पुस्तक समकालीन विश्व में राजनीति। देखिए आज इसी क्रम में आज आपका यहाँ पर अध्याय दूसरा है। यहाँ पर हम दो ध्रुवीयता का अंत पढ़ेंगे, यानी देखेंगे कि दो ध्रुवीयता का अंत किस प्रकार से हुआ है और बाद में फिर कैसे समाज की रचना हुई है, तो वो हम इस अध्याय में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है। यहाँ पर आपने पिछले अध्याय में आपने दो महाशक्तियों के बारे में पढ़ा था और दो महाशक्तियों में कैसी प्रतिद्वंद्विता चली थी, तो उस प्रतिद्वंद्विता का परिणाम आपने शीत युद्ध के रूप में पढ़ा भी था वहां पर कि शीत युद्ध के दौरान दोनों ही जो महाशक्तियां हैं उन्होंने केवल और केवल अपने युद्ध स्तर की तैयारियां की हैं। उन्होंने जो है केवल और केवल यही तैयारियां की हैं कितने परमाणु हथियार बढ़ाए जाएं। तो बाद में आप देखेंगे सोवियत खेमे का विघटन हो गया है। सोवियत खेमे के विघटन के बाद जो इस तरह की प्रतिद्वंद्विता चली आ रही थी, इस तरह की जो कंपटीशन चली आ रही थी, उस कंपटीशन का अंत हुआ है और बाद में यहाँ पर देखेंगे किस किस प्रकार के देश बने हैं। देखिए यहाँ पर साफ साफ सी बात आपने कल के अध्याय में भी देख ली थी कि जब उस समय इस तरह की जो कंपटीशन चल रही थी, यानी कि प्रतिद्वंद्विता चल रही थी, तो पूरा विश्व जो था दो खेमों में बट गया था। यानी एक खेमा था यूएसए का, दूसरा खेमा था सोवियत संघ वाला। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर स्टार्टिंग की गई है बर्लिन की दीवार से। देखिए बर्लिन की दीवार जो है यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर ये बर्लिन की दीवार को जो है 1989 में पूर्वी जर्मन जर्मनी की जो जनता है इसने इसे गिरा दिया है। था क्या यहाँ पर आपको पता होगा कि भाई एक तरफ जो यूएसए वाले हैं तो यूएसए वालों के पक्ष में जो है आपके पश्चिमी जो आपके यूरोप वाले थे उनके पक्ष में चले गए थे। ऐसे में यहाँ पर सोवियत संघ वालों ने क्या किया था, जो इनके एशिया वाला रीजन है और खास करके पूर्वी यूरोप वाला रीजन है, इसको अपने कब्जे में ले लिया था। तो यहाँ पर जर्मनी का ऐसे करके विघटन करना पड़ा है। परिणाम ये हुआ है कि जर्मनी में एक दीवार खड़ी की गई है और ये जर्मनी को जो है पूर्वी और पश्चिमी में विभक्त कर रही थी। लेकिन यहाँ की जो जनता है वो जनता नहीं चाहती थी कि हम लोग विभाजित रह होकर रहें, यानी कि पूर्वी पश्चिमी में बटें। तो वो जनता ये चाह रही थी कि भाई हम तो एक ही रहे, हमारा एकीकरण कर दिया जाए। तो यहाँ पर ऐसे करके यहाँ पर एक विरोध के बाद में यहाँ पर 1989 में ये जो दीवार गिरा दी गई है। और ऐसे करके यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर पूरा जो लोग जो है समायोजित हो गए हैं और दूसरी दुनिया का पतन हुआ है, शीत युद्ध की समाप्ति हुई है। देखिए यहाँ पर दूसरी दुनिया शब्द जो है इसके बारे में भी डिफाइन करूंगा हम। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए सोवियत प्रणाली के बारे में जान लेते हैं कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट है यहाँ पर सोवियत प्रणाली क्या थी। आपको पता होगा कि भाई जो समाजवादी सोवियत यानी कि यानी आप रसिया के रूस की जो क्रांति है उसके बारे में आपने पढ़ा भी है। रूस में क्रांति जो हुई उन्नीस सौ सत्रह में हुई और यहाँ पर भी समाजवादी शासन जो है अस्तित्व में आया है, यानी समाजवादी साम्यवादी व्यवस्था अस्तित्व में आई है। अब चूंकि रूस वाले जो थे स्टार्टिंग से ही अमेरिका के विरोध में थे, यानी अमेरिका से मतलब पूंजीवादी जो व्यवस्था है वहां पर उस पूंजीवादी व्यवस्था के विरोध में थे। तो यहाँ पर इन्होंने ये चाहा कि भाई हमारे यहाँ एक ऐसी व्यवस्था अपनाई जाए जो कि समाज के हित में हो, सभी के साथ बराबरी करे, कोई अमीर गरीब की खाई ना हो, किसी के पास ऐसा ना हो किसी के पास बहुत ज़्यादा दौलत भरी हुई है, कोई बिल्कुल गरीब है, ऐसा बिल्कुल ना हो। तो इन्होंने जो है समाजवाद के आदर्शों और समतामूलक समाज की जरूरत से ये प्रेरित थे ये लोग। तो इन्होंने इसी अनुरूप जो है अपने यहाँ की जो है प्रणाली स्थापित की है। खास करके हमें यहाँ पे सोवियत प्रणाली में एक चीज़ देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर जो इन्होंने साम्यवाद वाली व्यवस्था अपनाई है, साम्यवाद वाली व्यवस्था का जो पहला यहाँ पर जो होता है केंद्रीय पावर, तो वो होता है पार्टी में, यानी किसी सरकार में होता है, क्योंकि सरकार ही यहाँ पर तय करेगी कि संसाधन किसके हाथ में होंगे और संसाधनों का बंटवारा किस प्रकार से होगा। तो यहाँ पर भी आपने देखा होगा कि भाई सभी के सबसे ज़मीनें छीन ली गई थी, सभी को आदेश दिया, किसान है तो उन्हें आदेश दिया गया था आपको यही फसल उगानी है, समता रोटी खानी है, इस तरह की बातें आप क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। तो वही सब चीज़ें यहाँ पर भी देखने को मिली। यानी कि यहाँ पर इन्होंने एक समानता के सिद्धांत पर पूरे समाज को रचना करने की कोशिश की है। और यहाँ पर इस प्रणाली में आप देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर राज्य और पार्टी की संस्था को प्राथमिक महत्व दिया गया है। यहाँ पर व्यक्ति को महत्व नहीं दिया गया है, बल्कि राज्य को दिया गया है महत्व। यानी राज्य हमारा किस प्रकार का बनेगा, जैसे कहते नहीं पुराने समय में राजा आदेश दे देते थे कि भाई ये प्रजा हमारी यही करेगी तो केवल यही करती है। तो यहाँ पर भी इन्होंने यही किया कि हमारा समाज कहीं अमेरिका जैसा ना बन जाए। अमेरिका में जो अमीर गरीब की खाई क्रिएट हो रही है, अमीर और गरीब अमीर होते जा रहे हैं, गरीब और गरीब होते जा रहे हैं, हमारा समाज ऐसा ना बने। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने कम्युनिस्ट प्रणाली अपना ली है। इसके तहत समतामूलक समाज की स्थापना करने के लिए जो संसाधन वगैरह हैं उन पर स्वामित्व किसका होता है, यहाँ पर राज्य सरकार का होता है। यानी कि और उस पर राज्य सरकार में मौजूद जो पार्टी है, यानी जो समाजवादी पार्टी है वहाँ पर, वो उसका नियंत्रण और संचालन करती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, अब देखिए यहाँ पर रूस वाला जो समाज था, सोवियत संघ वाली प्रणाली थी, इस प्रणाली में आप ये देखेंगे यहाँ पर कोई विपक्ष नहीं था। जैसे आप देखते हैं अपने यहाँ लोकतंत्र में तमाम पार्टियां हैं, पक्ष है, विपक्ष है, यानी कांग्रेस है, बीजेपी और भी पार्टियां हैं, राष्ट्रीय स्तर की पार्टियां हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं था, यहाँ पर केवल एक ही दल का शासन था, एक ही पार्टी थी। और आप वो भी ऑब्वियस सी बात आप सोचेंगे एक पार्टी होगी तो मनमाने ढंग से अपना शासन चलाएगी, तो वही यहाँ पर देखने को मिलेगा कि यहाँ पर केवल और केवल कम्युनिस्ट पार्टी ही थी, यानी सोवियत राजनीतिक प्रणाली कम्युनिस्ट पार्टी के इर्द गिर्द घूम रही थी। यहाँ पर हमें ये देखने को मिलेगा। अब आपने ये तो देख लिया है कि भाई 1945 में जो आपका द्वितीय विश्व युद्ध है वो समाप्त हो गया है। 6 और 9 अगस्त को जो परमाणु बम गिराए गए हैं उसके बाद जो है ये युद्ध समाप्त कर दिया गया है। और ऐसे करके देखेंगे जो पूर्वी यूरोप वाला हिस्सा है वो सोवियत संघ के हिस्से में आ गया है। अब यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर आपका जो इटली वाला रीजन है, इटली वाले रीजन में जो कि इटली का आप जानते होंगे मुसोलिनी था, यानी इटली में जो फांसीवादी विचारधारा का समर्थक जो था मुसोलिनी था। मुसोलिनी ने इटली में लंबे समय तक फांसीवादी जो विचारधारा को पनपाया है। तो यहाँ पर सोवियत सेना ने क्या किया है, जब पूर्वी यूरोप इनके हद में आ गया है तो इन्होंने जो है फांसीवादी ताकतें यानी फांसीवाद वाली जो विचारधारा थी इसको इसके चुंगल से मुक्त करवाया है। और ऐसे करके आप देखेंगे यहाँ पर ये जो देश हैं इसके जो अंडर में आ गए हैं, इन सब देशों को क्या कहा गया है, दूसरी दुनिया के देश कहा गया है। क्योंकि दूसरी दुनिया के देश क्यों कहा गया है, अब देखिए सोचने वाली बात यह है, आपने ऊपर देखा कि वहाँ पर जो पहली दुनिया वाले देश हैं उनमें लोकतंत्र स्थापित है, लोकतांत्रिक देश हैं। दूसरी बात, वहाँ पर उदारवादी और पूंजीवादी व्यवस्था अपनाई गई है, यानी वहाँ पर आर्थिक को ज़्यादा अर्थव्यवस्था को ज़्यादा महत्व दिया गया, व्यक्ति को महत्व नहीं दिया गया है। अब लेकिन ये जो सोवियत संघ वाले लोग थे ये कह रहे थे हम यहाँ पर पूंजी को ज़्यादा महत्व नहीं देंगे, यानी पैसे वैसे को महत्व नहीं देंगे, हम समानता को महत्व ज़्यादा देंगे। तो समानता को महत्व देने की वजह से जो इतने देशों का जो संघ बना है उसे समाजवादी खेमा कहा गया है, तो इसलिए इन्हें दूसरी दुनिया के देश कहा जाता है। ठीक है, यानी इन्हें समाजवादी खेमे के देश या दूसरी दुनिया के देश कहा जाता है। और इनके नेता कौन है यहाँ पर, यानी कि यहाँ पर इस खेमे का नेता समाजवादी सोवियत गणराज्य था, सोवियत संघ था, ये बात समझ लीजिए आप। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर आप यहाँ पर अगर देखें तो अमेरिका को अगर हम छोड़ दें तो सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था ये विश्व में किसी और अर्थव्यवस्था की तुलना में ज़्यादा विकसित थी, यानी इनकी जो संचार प्रणाली है, यानी कम्युनिकेशन वाली प्रणाली बहुत अच्छी थी। इसके अलावा सबसे बड़ी बात क्या है, यानी आप देखेंगे सोवियत संघ का एक विशाल भूभाग है और इस विशाल भूभाग में यहाँ पे ऊर्जा संसाधन भी है, खनिज तेल वगैरह, लौह इस्पात, यानी कि सब कुछ अच्छे खासे संसाधन भी हैं। तो इस वजह से यहाँ पर इन्हें इनका विकास जो था, इनकी अर्थव्यवस्था जो थी वो डेवलप हुई। लेकिन यहाँ पर अब ध्यान देने वाली बात यह है, देखिए इस चैप्टर की स्टार्टिंग में तो बात ये कही गई है कि भाई इनकी इनकी संचार प्रणाली बेटर है, इनके पास संसाधन बेटर है, लेकिन सही बात यह है जब तक आप समूची विश्व की अर्थव्यवस्था से नहीं जुड़ेंगे तब तक आपके संसाधनों का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। मेरी कहने की मतलब समझ रहे हैं, जैसा कि भारत में हुआ, भारत में क्या था कि हम लोगों ने अपनी जो इकोनॉमी थी एक बंद अर्थव्यवस्था रखी, तो बंद अर्थव्यवस्था रखने का परिणाम ये हुआ कि हमारे पास अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा वगैरह का जो कोष था वो खाली होता चला गया। तो वर्तमान समय में वैश्वीकृत विश्व में ये जरूरी है कि आपका व्यापार मुक्त व्यापार वाली नीति हो, यानी आप कहीं और देश में जाकर व्यापार करें और को, को, कोई और देश वाला जो आपके यहाँ पर देश में आकर व्यापार करे, तभी मुद्राओं का आदान प्रदान होगा, आपकी मुद्राओं की कीमत भी बढ़ेगी, टेक्नोलॉजी भी आएगी। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर रसिया में यानी यूएसएसआर के साथ समस्या, यहाँ पर सब कुछ इनके पास है, सब कुछ आवागमन के साधन है, सब कुछ है, लेकिन इन संसाधनों का मूल्य ज़्यादा नहीं रह गया क्योंकि इनकी जो अर्थव्यवस्था थी, इनकी जो पूरी इकोनॉमी की इकोनॉमी थी वो मुक्त नहीं थी बल्कि बंद थी, यानी नियोजित रूप से बंद थी, यानी कि पूरा सरकार के नियंत्रण में थी और बंद थी, यानी कि पूरा विश्व के साथ इसका जो है कोई यहाँ पर लेन देन नहीं था। ठीक है, तो ये बात आप चैप्टर के लास्ट में समझेंगे इस बात को, तो यहाँ पर वही देखने को हमें मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर वही चीज़ें निकल कर आ गई, यहाँ पर इस लास्ट वाले पॉइंट में समझाया गया है, यानी कि सोवियत संघ में जो भी चीज़ें बन नहीं थी वो ज़्यादा गुणवत्तापूर्ण नहीं थी। गुणवत्ता के लिहाज से अगर पश्चिमी विश्व की हम चीज़ें देखें, पश्चिमी देश यानी कि अमेरिका वगैरह की चीज़ों से उनका कंपेयर करें तो उनसे बेटर नहीं थी, लेकिन फिर भी सोवियत संघ की सरकार ने एक बात कही थी कि न्यूनतम गुणवत्ता की चीज़ें, न्यूनतम जीवन स्तर की चीज़ें हम सुनिश्चित करवा रहे हैं अपनी जनता को।
अब देखिए ऐसा होता क्यों है कि भाई यहाँ पर सब कुछ होने के बावजूद, संसाधन होने के बावजूद, टेक्नोलॉजी होने के बावजूद चीज़ें बेटर क्यों नहीं है? चीज़ें देखिए, आपसे अगर कहा जाए, जैसे आपसे एक बात कही जाए कि मान लीजिए आपको, आप अपनी क्लास में इकलौते एक विद्यार्थी हैं, मान लीजिए पूरी एक क्लास में, कक्षा में आप इकलौते विद्यार्थी हैं, तो क्या आप मेहनत करना चाहेंगे? क्योंकि आपको पता ही है कि हम ही फर्स्ट रहेंगे, हम ही फर्स्ट रहेंगे, हम ही लास्ट रहेंगे, तो आप मेहनत करना नहीं चाहेंगे। और वहीं कक्षा में जो है तीस विद्यार्थी हों, तो तीस विद्यार्थियों में क्या होगा, आप प्रतिस्पर्धा करेंगे, यानी आप यही चाहेंगे हम आगे आएँ। तो यहाँ पर क्या है, जब किसी बाहरी देश का सामान आ नहीं रहा है, हम बाहरी देश को अपना सामान बेच नहीं रहे हैं, हमारे देश में केवल हमारा ही सामान बिकेगा, तो हम यहाँ पे गुणवत्ता क्यों सुधारेंगे? तो यहाँ पर वही था, गुणवत्ता के लिहाज से बेटर नहीं है चीज़ें, लेकिन हाँ गवर्नमेंट बार बार कह रही है कि नहीं, हम अपने यहाँ की चीज़ें जो है बेटर बना रहे हैं, सबके लिए सुनिश्चित हैं, एक जैसी चीज़ें हैं, कोई अलग नहीं है, कोई स्पेशल नहीं है, इस तरह के वादे कर रही है। बहरहाल यहाँ पर वही सब चीज़ें देखेंगे, सरकार ने जो बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें थी, जैसे स्वास्थ्य सुविधा है, शिक्षा है, बच्चों की देखभाल, लोक कल्याण की चीज़ें, ये सब रियायती दर पर मुहैया कर कराती थी। यहाँ पर बेरोजगारी नहीं थी, यहाँ पर कहा गया है भाई बेरोजगारी नहीं थी। मिल्कियत का प्रमुख रूप राज्य का स्वामित्व था। मिल्कियत का मतलब मालिक कौन था यहाँ पर, यानी जो जो संसाधन है, जो जो चीज़ें हैं, उनका मालिक कौन था, यहाँ पर राज्य था। ऑब्वियसली बात है, व्यक्ति नहीं थे। यानी कि यहाँ पर भूमि और अन्य उत्पादक संपदाओं पर स्वामित्व होने के अलावा नियंत्रण भी राज्य का ही था, यानी राज्य तय करता था कि भाई कौन सा व्यक्ति क्या करेगा, कौन कौन से लोग किन किन कामों में संलग्न होंगे। आप देखिए अगर डिटेल में अगर और पढ़ना है तो आप क्लास नाइन्थ का जो रूस वाला चैप्टर है, रूसी क्रांति वाला, वो चैप्टर पढ़ लीजिए, आपके माइंड में बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखेंगे शुरुआत में दिक्कतें नहीं आई, अब चूंकि यहाँ पर दिक्कतें आएंगी, क्यों आएंगी आप लोग जानते हैं, जब भी किसी एक पार्टी की सरकार होती है तो कहीं ना कहीं कुछ सालों बाद वो निरंकुश हो जाती है। तो यहाँ पर वही था, सत्ता में बैठे हुए लोग अब इतने ज़्यादा निरंकुश हो गए कि अपनी तानाशाही चलाने लगे। तो ऐसे में यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर ये जीवन जो नागरिकों के लिए है ये कठिन होता चला गया है। यहाँ पर लोकतंत्र की आज़ादी तो है ही नहीं, लोकतंत्र की आज़ादी नहीं है, अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है, तो लोग कहीं ना कहीं यहाँ पर घुट घुट कर रहने लगे और अपनी जो असहमति थी वो चुटकुलों के माध्यम से, कार्टून वगैरह के माध्यम से व्यक्त करने लगे। यानी कि यहाँ पर लोगों के मन में कहीं ना कहीं जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उसके रवैये को लेकर जो है यहाँ पर गहरा आक्रोश था। और काफ़ी बार यहाँ पर यह भी देखा गया जो पंद्रह गणराज्यों का मिलकर सोवियत संघ बना था, तो उन पंद्रह पंद्रह के गणराज्य जो थे उन सभी की संस्कृति अलग थी, इसके अलावा उनके रीति रिवाज अलग थे। तो उन सब में सबसे बड़ा राज्य जो था वो सोवियत संघ, यानी कि रूस वाला खेमा जो था सबसे बड़ा था। तो यहाँ पे दबदबा जो था सोवियत संघ में रूस वाले खेमे का था। तो इस वजह से क्या होता है कि भाई जो बाद बाकी बचे हुए चौदह जो गणराज्य हैं, चौदह गणराज्य की संस्कृति पर, उनकी भाषा पर, उनके रीति रिवाजों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जा रहा था। तो इस वजह से वहाँ की जनता और ज़्यादा त्रस्त थी, उन्हें लग रहा था कि हमारे ऊपर जो है रूसी भाषा यानी कि रूसी आधिपत्य थोपा जा रहा है। तो यहाँ पर यहाँ पर वही सब लिखा है। तो जो आप पढ़ रहे हैं कि पंद्रह गणराज्यों को मिलाकर सोवियत संघ बनाया गया था। यहाँ पर देखिए ये पॉइंट आप नोट कर लेना कि यहाँ पर जो सोवियत संघ बना है वो पंद्रह गणराज्यों को मिलाकर बना है और दूसरी दुनिया के देश किसे कहा गया है ये भी आप नोट कर लेना, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर वही सब लिखा है कि सोवियत संघ में पंद्रह गणराज्य जरूर शामिल हैं रूस को मिलाकर, लेकिन यहाँ पर हर मामले में दबदबा किसका ही है, रूस का ही है, क्योंकि रूस सबसे बड़ा है तो यहाँ पर रूस के ही नेताओं की ही चलती थी। तो इस बात को लेकर यहाँ पर जनता अपने आप को उपेक्षित और दमित महसूस करती थी। उसे यही लगता था कि भाई हमारी कोई सुनने वाला नहीं है, यहाँ पर रूस वाले जो चाहेंगे वही मनमाने ढंग से ये करेंगे। अब यहाँ पर हम बात करते हैं, देखिए ऑब्वियस सी बात है, सोवियत संघ वाले दावे तो यहाँ पे बड़े-बड़े कर रहे थे कि हम सबसे आगे हैं दुनिया में, हम यहाँ पे परमाणु हमले की तैयारी कर रहे हैं, परमाणु जो है अपना जो ताकत बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी इनकी प्रौद्योगिकी अगर कहा जाए तो यूएसए की तुलना में काफ़ी पीछे थी, काफ़ी पीछे थी यहाँ पर। अब यहाँ पर सोवियत संघ के रवैये को लेकर भी बात बताई गई है। सोवियत संघ ने यहाँ पर 1979 में जो अफगानिस्तान है उस पोर्शन में हस्तक्षेप किया है। तो यहाँ पर ऐसे में सोवियत संघ ने जब अफगानिस्तान वाले रीजन में जो है हस्तक्षेप किया है, यानी कि जब यूएसए भी अब चाह रहा था कि भाई दुनिया में शांत कायम हो, यूएसए भी जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों में जो है अपना कह सकते हैं अपना हाथ बढ़ा रहा था, उसकी यानी कि वो बढ़ाने हाथ बढ़ाने का उद्देश्य उसका क्या था कि एक अंतर्राष्ट्रीय छवि गढ़ना, एक अंतर्राष्ट्रीय छवि तैयार करना बिग बॉस वाली, कि भाई यहाँ पर एक बिग बॉस भी है पूरी दुनिया में। तो यूएसए आप समझ रहे होंगे, यूएसए यूएसएसआर में होड़ मची थी। तो ऐसे में इसी समय यहाँ पर तालिबान का उदय होता है, तो यहाँ पर ये भी एंट्री मार गए हैं कि भाई हमें भी एंट्री मार, मार जाते हैं। लेकिन इसकी इनकी एंट्री मारने से ये हुआ कि भाई यहाँ पर सोवियत संघ की व्यवस्था कमजोर हुई है। यानी आप देखेंगे यहाँ पर लगातार लोगों का पारिश्रमिक लगातार बढ़ा, लेकिन उत्पादकता और प्रौद्योगिकी के मामले में ये फिर भी पीछे रह गए। यानी यहाँ पर लगातार सैलरी बढ़िया मिल रही है, सब कुछ बढ़िया मिल रहा है, लेकिन उत्पादकता ज़्यादा नहीं है, उत्पादकता स्थिर है। दूसरी बात यह है, आप देखेंगे रसिया में एक छोटे से पोर्शन पे ही खेती की जाती है। रसिया में बहुत ज़्यादा बड़े भाग में खेती नहीं पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आपको पता है पूरा शीत मरुस्थल टाइप है वहाँ पर। तो यहाँ पर इन्हें खाद्यान्न का जो आयात है वो लगातार बढ़ता चला गया है। यानी कि यहाँ पर आप देखेंगे जो यहाँ पर जो वस्तु वगैरह है, यानी कि हर तरह की उपभोक्ता वस्तु की कीमत कम हो गई है, खाद्यान्न का आयात इन्हें बढ़ाना पड़ा है। और 1970 के दशक में आप देखेंगे अर्थव्यवस्था यहाँ की कहीं ना कहीं लड़खड़ा सी गई है। लड़खड़ाने का रीजन यही है क्योंकि ये जो अपना फोकस ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे थे वो कर रहे थे किस पर, सैन्य ताकत पर कर रहे थे, विकास पर नहीं कर रहे थे। दूसरी बात यह है, पूरी जो इनके यहाँ की अर्थव्यवस्था का मॉडल है वो बंद अर्थव्यवस्था का मॉडल है, खुले हुए अर्थव्यवस्था का मॉडल नहीं है। ये बात हम पहले ही आपको जिक्र कर चुके हैं। अब यहाँ पर एक नेता निकल कर आते हैं गोर्बाचेव और सोवियत संघ का विघटन। देखिए मिखाइल गोर्बाचेव एक नेता है यहाँ पर, तो वो चाह रहे थे कि भाई जो कम्युनिस्ट पार्टी की जो व्यवस्था चली आ रही है, यानी कि जिसमें समान समता की बात की जा रही है, समाजवाद वाली भावना से ओतप्रोत वाली जो बात की जा रही है, उसमें थोड़ा बदलाव किया जाए। तो यहाँ पर ये 1980 के दशक में आकर कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव बनते हैं।
तो ये चाह रहे थे कहीं ना कहीं पश्चिमी देशों के साथ हम अपना संपर्क बढ़ाएं, उनके साथ अपने संबंध स्थापित करें, जिसके जरिए क्या होगा, टेक्नोलॉजी वगैरह का आदान प्रदान होगा। इसके अलावा हमारे संबंध भी सुधरेंगे, यानी कि जो हमारी प्रतिद्वंदता है उस पर कहीं ना कहीं विराम लगेगा। यानी हम जो अभी केवल और केवल युद्ध स्तर की तैयारी करने लगे हुए हैं, फिर हम अपने यहाँ की जो बुनियादी ढांचे हैं उनको उनमें सुधार करेंगे, अपनी जनता को लाभ पहुंचाएंगे। विचार तो इनका बड़ा अच्छा था, लेकिन किस हद तक ये सफल हो पाए हैं वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर गोर्बाचेव ने पश्चिम देशों के साथ संबंधों को सामान्य बनाने के लिए और लोकतांत्रिक रूप देने के लिए इन्होंने सुधार करने का फैसला दिया है। लोकतांत्रिक रूप देने का मतलब क्या है, क्योंकि यहाँ पे लोकतंत्र तो है नहीं, यहाँ पे रसिया में लोकतंत्र तो है नहीं, कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार है, केवल एक पार्टी का ही शासन है, तो लोकतंत्र होने का मतलब ही नहीं है यहाँ पर, यानी पार्टी ही तय कर रही है कि क्या क्या होगा। अब यहाँ पर इन्होंने तो सोचा कि भाई हम बेटर करेंगे, उसी समय क्या होता है कि पूर्वी यूरोप के देश जो हैं, जो कि सोवियत खेमे के हिस्से थे, उनमें विद्रोह स्टार्ट हो गया है। अब ये लोग जो थे एक लंबे समय से एक सोवियत प्रणाली से बहुत ज़्यादा दुखी थे, तो इन्होंने क्या है अपनी सरकार के विरुद्ध और सोवियत नियंत्रण, यानी कि सोवियत का मतलब आप एक तरह से समझ लीजिए रसिया का ही नियंत्रण सबसे ज़्यादा है, तो रसिया का जो नियंत्रण की वजह से इन्होंने क्या कर दिया है, विरोध करना स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पर ऐसे देखेंगे कि पूर्वी यूरोप में तमाम जगह साम्यवादी जो सरकारें हैं वो गिरने गई हैं, जनता के दबाव में आकर वहाँ की सरकारें गिरने गई हैं। अब ऊपर से यहाँ पर सोवियत संघ के बाहर जो परिवर्तन हो रहे थे उनकी वजह से भी यहाँ पे सोवियत संघ में यहाँ पे विघटन होता जा रहा था, संकट गहराता जा रहा था। अब जो गोर्बाचेव हैं, गोर्बाचेव ने जो सुधार किए हैं वो सुधार इतने ज़्यादा कारगर नहीं हो सके, यानी इन्होंने लोकतांत्रिकरण की नीति तो चलाई है, लेकिन नीति चला नीति जो चलाई है उसका विरोध भी हुआ है। कुछ लोगों का मानना यह था कि भाई ये जो नीति चलाई है वो इतनी ज़्यादा धीमी है कि इसका सुधार हो ही नहीं सकता, धरातल पर सुधार हो ही नहीं सकता, केवल इन्होंने मौखिक रूप से या कागजों में ही कह दिया है। कुछ लोगों का मानना यह भी था। अब जैसे आपको पता हो जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसके तमाम नेता तो नहीं चाहेंगे कि भाई लोकतंत्र बने। लोकतंत्र का मतलब क्या होगा, लोगों के पास विकल्प होंगे, लोग अपनी मनमर्जी से जो है नेताओं को चुन सकेंगे। अब जो पुराने नेता हैं जो यानी यानी बीस बीस साल से शासन में विराजमान है, अब वो थोड़ी ना चाहेंगे कि हमारी कुर्सी चली जाए। तो ऐसे करके यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर 1991 में एक तख्तापलट भी हुआ है और कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़े गर्मपंथियों ने इसे बढ़ावा दिया है। यानी कम्युनिस्ट पार्टी के जो गर्मपंथी टाइप के हैं, ये तो नरमपंथ वाले खेमे के हैं, अब गर्मपंथियों ने यहाँ पे बढ़ावा दिया है। तो यहाँ पर एक व्यक्ति हैं येल्तसिन, तो इन्होंने यहाँ पर एक तख्तापलट के विरोध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और यहाँ पर येल्तसिन ने एक नायक की तरह उभरे हैं, यानी कि यहाँ पर ये येल्तसिन जो है एक नायक के रूप में उभरे हैं। यानी कि बोरिस यानी रूसी गणराज्य ने जहाँ बोरिस येल्तसिन ने आम चुनाव जीता था, तो यहाँ पर केंद्रीकृत नियंत्रण को मानने से इनकार कर दिया गया। यानी कि अब क्या है कि पहले वाला शासन जो है वो वैसा नहीं रहा है, जैसे पहले व्यवस्था थी केंद्रीकृत व्यवस्था थी, तो अब व्यवस्था में बदलाव आया है। अब यहाँ पर केंद्रीकृत व्यवस्था ना रहकर अब देखिए बात की जा रही है कि व्यवस्था में थोड़ा विकेंद्रीकरण किया जाएगा, यानी कि अन्य जगहों पर भी थोड़ी छूट दी जाएगी, इस तरह की बात की जा रही है।
देखिए यहाँ पर खास करके देखेंगे, जैसा कि आप ऊपर पहले ही देख चुके हैं कि पूर्वी यूरोप के कुछ देशों में यहाँ पे विरोध स्टार्ट हो गया था। गोर्बाचेव के सुधारों के बावजूद भी यहाँ विरोध स्टार्ट हो गया था और यहाँ पर जो सरकारें बनी थी साम्यवादी, वो सरकारें गिर गई थी। ऊपर से यहाँ पे जो विरोधी खेमा था इनकी पार्टी में, वो भी विरोधी खेमा जो सक्रिय हो गया था, क्योंकि वो इनके द्वारा जो लोकतंत्र के प्रयास किए जा रहे हैं उनसे संतुष्ट नहीं है। ठीक है, ऊपर से ये व्यक्ति की एंट्री हो गई है, येल्त्सिन नाम के व्यक्ति की एंट्री हो गई है, इन्होंने तख्ता पलट कर दिया है। तो यहाँ पर ये देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि भाई सत्ता जो है वो मॉस्को की तरफ से अब गणराज्यों की तरफ खिसकने लगी है। कहने का मतलब क्या है, मॉस्को की तरफ से गणराज्यों का मतलब क्या है, यानी कि बाद बाकी जो चौदह के चौदह गणराज्य जुड़े हुए हैं जिनके ऊपर रसिया जो नियंत्रण जमाए हुए है और रसिया का जो सत्ता का केंद्र है वो मॉस्को में है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि भाई जो मॉस्को से पूरे जो नेता चला रहे थे चौदह के चौदह गणराज्यों को, चौदह चौदह जो छोटे छोटे देशों ने चला रहे थे, अब वहां से सत्ता खिसक कर इन देशों के हाथ में जाने लगी है। यानी उन भागों में ज़्यादा हुआ है जहाँ ये यूरोपीकृत वाला हिस्सा जो है वहाँ पे ज़्यादा हुआ है। अब देखिए शुरुआत में हम देखेंगे यहाँ पर जो मध्य एशियाई वाले जो देश थे जो कि सोवियत खेमे से जुड़े हुए थे, उन्होंने अपनी स्वतंत्रता की मांग नहीं की है। यानी वे लोग शुरुआत में जो सोवियत संघ में ही रहना चाहते थे, लेकिन जो यहाँ पर यूरोप वाले रीजन है, पूर्वी यूरोप वाला हिस्सा है, उन लोगों ने यहाँ पर अपनी डिमांड की है कि भाई आप हमें जो है हमें स्वतंत्रता प्रदान करो, हमारा संप्रभुता प्रदान करो, ताकि हम अपने डिसीजन खुद ले सकें, हम सोवियत संघ के खेमे में रहना नहीं चाहते हैं। तो यहाँ पर ऐसे करके सन 1991 में, उन्नीस सौ इक्यानवे में येल्त्सिन के नेतृत्व में सोवियत संघ के तीन बड़े गणराज्य हैं यहाँ पर, रूस, यूक्रेन और बेलारूस ने सोवियत संघ की समाप्ति की घोषणा की है। ये आप लिख लेना, इन तीनों ने मिलकर घोषणा की है, क्योंकि इन्हें अब लगने लगा है कि भाई अब सभी जो जितने भी हमारे गणराज्य हैं उन सभी में एक विरोध की लहर जो है चल पड़ी है, जनता बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेगी सोवियत संघ, सोवियत खेमे को। तो ऐसे में यहाँ पर उन्होंने कहा कि ऑफिशियली समाप्त कर दो, जिसकी वजह से क्या होगा कि अब जो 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 गणराज्य हैं स्वतंत्र रूप से एक देश बनकर उभर जाएंगे, अपने अपने देश का निर्माण कर पाएंगे। तो यहाँ पर वही होता है कि 1991 में यहाँ पर ये खत्म कर दिया, कर दिया जाता है, येल्त्सिन के नेतृत्व में यहाँ पर सोवियत खेमा खत्म कर दिया जाता है। तो आप देखेंगे यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, यानी कि यहाँ पर आप देखेंगे जो बाद बाकी जो सोवियत गणराज्य बने हैं, यानी कि चौदह के चौदह जो और गणराज्य थे सोवियत जो खेमे जुड़े हुए थे पहले, वो उन्होंने अब अपने यहाँ का मॉडल, पूंजीवादी मॉडल और लोकतंत्र को अपना आधार बनाया है। यानी उन्होंने अपना जो मॉडल अपनाया है अपने यहाँ की अर्थव्यवस्था का, अपने यहाँ की जो है शासन पद्धति का, वो लोकतंत्र, लोकतांत्रिक शासन पद्धति का मॉडल अपनाया है और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का मॉडल उन्होंने अपनाया है। यानी साम्यवादी जो खेमा था, समाजवादी जो, जो तबका था, उस मॉडल को इन्होंने जो है नकार दिया है। यहाँ पर हमें ये देखने को मिलता है। अब यहाँ पर देखिए कुछ चीजें और यहाँ पे बताई गई हैं, जैसे यहाँ पर जो साम्यवादी सोवियत गणराज्य का जो विघटन हुआ है, यानी कि इन सब स्वतंत्र राज्यों का निर्माण हुआ है, तो इनका निर्माण यानी कि बताया गया स्वतंत्र राज्यों के जो राष्ट्रकुल है, यानी जो इनसे सोवियत खेमे से अलग होकर स्वतंत्र राज्य बने हैं, राष्ट्रकुल जिन्हें बोला गया है, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंस स्टेट बोला गया है, इनका जो है निर्माण जो है बाकी गणराज्यों से अलग हुआ है। बाकी गणराज्यों का मतलब क्या है, यानी आप में आपको ये तो पता होगा कि सोवियत खेमे में दो तरह के यहाँ पर लोग मौजूद थे, दो तरह के गणराज्य मौजूद थे। एक तो मध्य एशिया वाला पोर्शन था और यहाँ पे पूर्वी यूरोप वाला पोर्शन था, पूर्वी यूरोप वाला पोर्शन था ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे मध्य एशिया का कल्चर अलग था, लेकिन पूर्वी यूरोप वाला कल्चर जो था वो कहीं ना कहीं आपका पश्चिमी यूरोप से मिलता जुलता था। ये बात आपको पता ही होगी। पूर्व यानी पूर्वी यूरोप और पश्चिमी यूरो, यूरोप में लगभग समानता थी, कोई ज़्यादा अंतर नहीं था। मध्य एशिया का अपना एक अलग कल्चर था, मध्य एशिया की एक अलग अपनी संस्कृति थी। तो यहाँ पर आप ये देखेंगे कि यहाँ पर ये जो गणराज्य हैं अभी भी स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल से बाहर थे। यानी कि आप ये देखेंगे कि यहाँ पर विघटन होने के बावजूद भी जो आप ऊपर अभी आप देख रहे हैं कि ऑफिशियली उन्नीस सौ इक्यानवे में जो येल्त्सिन है इन्होंने कह दिया है और बड़े-बड़े जो तीन गणराज्य इन्होंने कह दिया है सोवियत संघ समाप्त हो गया है। अब देखिए यहाँ पर पूर्वी यूरोप के देश तो अपने आप को अलग कर रहे गए, लेकिन यहाँ पर अभी भी यहाँ पर ये जो हैं यानी मध्य एशियाई देश जो हैं वो अभी इसके नियंत्रण में बने रहे हैं। तो ऐसे में क्या होता है, ऐसे में यहाँ पर इस, इस समस्या का समाधान फिर से हल कर लिया गया। अब चूंकि रसिया का पोर्शन तो काफ़ी बड़ा है, तो यहाँ पर क्या किया गया कि भाई राष्ट्र इन्हें राष्ट्रकुल का संस्थापक सदस्य बनाया गया है और यहाँ पर रोवियत रूस को सोवियत संघ का उत्तराधिकारी के रूप में स्वीकार कर लिया गया। अब चूंकि अब रसिया का तो रसिया इतना बड़ा पोर्शन था तो रसिया का विघटन पॉसिबल नहीं है, तो रसिया को क्या किया गया, उन्होंने कहा कि भाई रसिया को अब यहाँ पर सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बना दो। तो ऐसे करके आप देखेंगे तमाम संधियां वगैरह हुई और संधियों वगैरह के बावजूद रूस को मान्यता दे दी गई है। रूस को यहाँ पर मान्यता दे दी गई है कि भाई रूस एक स्वतंत्र राष्ट्र बनेगा यहाँ पर ऐसे करके, तो यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हम ये सब देख चुके हैं कि किस तरह से रूस का उदय हुआ है, ठीक है। और ऐसे में यहाँ पर देखेंगे, ऐसे में जो विश्व की और संस्थाएं हैं उन्होंने रूस को जो है परमाणु शक्ति संपन्न देश का दर्जा भी दे दिया है। अब देखिए यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर ये जो इस तरह की जो बात चली है वो क्यों की कही गई है और क्यों की गई है, वो इसलिए की गई है क्योंकि सबको ये लग रहा था कि स्वतंत्र जो राष्ट्र बने हैं, स्वतंत्र राष्ट्रों के जो खेमे बने हैं, अब उन खेमों में अब ऑब्वियस सी बात है जो नए नए जो खेमे बने हैं वो तो शुरुआत में युद्ध स्तर पर अपनी तैयारी करेंगे नहीं, युद्ध वगैरह पे अपना ध्यान ज़्यादा लगाएंगे नहीं, वो तो विकास कार्यों पे लगाएंगे। अब ये सब कौन कर रहा था, यानी युद्ध की तैयारी कौन कर रहा था, परमाणु परमाणु हथियार कौन बढ़ा रहा था, ये तो रसिया वाले बढ़ा रहे थे, सोवियत संघ की आड़ में रसिया वाले ही तो बढ़ा रहे थे। तो यहाँ पर वही स्थिति क्रिएट हुई है एंड में, एंड में स्थिति वही निकल कर आई है जो पूर्वी वाले जो हैं यहाँ पर खेमे हैं वो सेपरेट हो गए। उन्होंने कहा भाई हम तो पूंजीवाद लोकतंत्र का मॉडल अपनाएंगे, हमें फालतू की ये नौटंकी से मतलब नहीं है कि आप युद्ध लड़ो हथियार बनाओ, हमें मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे में फिर सवाल उठ गया कि जो इतनी बड़ी सैन्य पावर क्रिएट की गई थी, इतनी बड़ी हमने क्षमता क्रिएट की थी, वो उसका क्या मतलब रह जाएगा।
तो ऐसे में यहाँ पर जो रूस के यानी सोवियत संघ के जो पूर्व नेता वगैरह थे उन सबने यही कहा है कि अब हमें हमें मान्यता दे दी जाए। तो ऐसे में फिर रूस को मान्यता मिली है, ठीक है, यहाँ पर ऐसे में रूस को मान्यता मिली है। तो अब यहाँ पर रूस ही जहाँ पर यहाँ तक जो है जो भी संधियाँ वगैरह हैं इन्हें निभाने का कार्य रूस ही कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे में उसने जो अमेरिका वगैरह से कुछ परमाणु निरस्त्रीकरण के दिशा में कदम भी उठाए हैं, ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर अगली हेडिंग यहाँ बताई गई है कि सोवियत संघ खेमे का विघटन कैसे हुआ। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि दूसरी दुनिया के देश कहे जाते हैं थे, विश्व की दूसरी सबसे बड़ी महाशक्ति थी, लेकिन बिखर क्यों गए? क्या मतलब था बिखरने का? कुछ तो रीजन रहा होगा। इतने बड़ा इतना बड़ा संघ और बिखर जाए अचानक से, अपने आप में सोचने वाली बात है। तो सोचने के देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे रीजन थे, सोवियत संघ के विघटन के काफ़ी सारे रीजन थे। क्योंकि सोवियत संघ जो बना था, सोवियत संघ जो बना था वो कहीं ना कहीं कुछ नेताओं के दबाव में बना था। लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हैं, जैसे हमारे भारत का एग्जाम्पल ले लें, हमारे भारत में जो भी समझौते हुए, जो भी कुछ हुआ, या जो भी यहाँ हमारे भारत में हमारा एकीकरण हुआ, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल किसने निभाया? हमारे राष्ट्रीय आंदोलन ने। क्योंकि राष्ट्रीय आंदोलन में जो था, हमारी जनता जो थी पूरी यहाँ पे तत्पर रही थी, पूरी तरह से यहाँ पे संलग्न रही थी, पूरी तरह से यहाँ पर कह सकते हैं राष्ट्रीय आंदोलन में कंधे से कंधा मिला के आगे चली थी। तो उसका विश्वास अपने नेताओं में था, जबकि यहाँ पर स्थिति वो नहीं थी। यहाँ पर आप समझने वाली बात है, जो यू, जो आपका सोवियत संघ बना है, सोवियत संघ में स्थिति वो नहीं थी। सोवियत संघ में जनता नहीं चाहती थी, सोवियत संघ में तो केवल केवल नेताओं ने मिलकर बनाया था, अपना संघ नेताओं ने मिलकर बनाया था, जिसमें बाद में रूस वाला खेमा हावी होता चला गया है, ठीक है। तो ऐसे में जनता यहाँ पे संतुष्ट नहीं थी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे पहली वही बात यही है कि सोवियत संघ की राजनीति, आर्थिक संस्थाएं अंदरूनी कमजोरी के कारण लोगों की आकांक्षाओं को पूरा नहीं कर सकी। यहाँ पर कई सालों तक इनकी अर्थव्यवस्था जो है गतिरुद्ध रही है, कोई गति नहीं मिल पाई है, उपभोक्ता वस्तुओं की बड़ी कमी रही है। अब कमी रहने का रीज़न यही है कि भाई यहाँ पर ये पूरा पूरा इनका फोकस किस पर था? हथियार बनाने पर, परमाणु हथियार बनाने पर, कि यानी कि अमेरिका वाले अगर चार मिसाइलें बनाएंगे तो ये आठ मिसाइलें बनाएंगे, अमेरिका वाले दस टैंक बनाएंगे तो पंद्रह टैंक बनाएंगे, ये हाल चल रहा था। तो ऐसे में समझ सकते हैं जनता की आवश्यकताओं पर ध्यान नहीं दिया गया। गतिरोध कैसे आया? गतिरोध आने का रीजन भी बताया गया है, परमाणु हथियार और सैन्य साजो सामान पर फोकस। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं गतिरोध आया। गतिरोध आने का दूसरा रीजन क्या था? कुछ देश इनके पिछलग्गू थे, यानी कि कुछ देश क्या थे, रूस के पिछलग्गू थे, पीछे लगने वाले देश थे। तो भाई इन पर इन्हें खर्च भी करना पड़ा, विकास के कार्यों पर यहाँ पर खर्च करना पड़ा। ताकि खर्च करने का रीजन क्या था, यानी रसिया ये दिखाना चाह रहा था कि सोवियत संघ बना रहेगा तो हम ये दिखा पाएंगे कि देखिए हमारा बड़ा बड़ा जो हम, हम बड़ा चढ़ा जो बड़ा सा समूह है, हम काफ़ी सारे देश शामिल हैं। तो रसिया ने क्या किया था, इन लोगों को जो है अपने संसाधन दिए थे, कुछ सैन्य, कुछ जो है यहाँ पर खर, जो खर्चा वगैरह भी दिया था। तो ऐसे में यहाँ पर रसिया पर यानी सोवियत संघ पर अतिरिक्त दबाव पड़ रहा था। तो ऐसे में यहाँ पर सवाल तो आप उठाए, यानी सवाल का जवाब तो मिल ही गया होगा कि यहाँ पर क्यों गरीबी रहे, क्यों यहाँ पर अर्थव्यवस्था में गतिरोध आया है, तो वो सब देखने को मिलेगा।
बहरहाल यहाँ पर हमें ये देखने को मिलेगा बाद में कि कुछ लोगों में चेतना आई है, चेतना आने के फलस्वरूप लोगों ने जो अपने आप का कंपैरिजन पश्चिमी देशों से स्टार्ट कर दिया है, यानी पश्चिमी देशों की अर्थव्यवस्था से अपना कंपैरिजन स्टार्ट कर दिया है। लोग मानने लगे हैं कि भाई कि भाई हमारा देश हमारे कुछ कारणों की वजह से, हमारा कुछ रीजन्स की वजह से ये आगे नहीं बढ़ पा रहा है। और रीजन सबसे बड़ा ये है होड़ का रीजन। होड़ का मतलब क्या है कि केवल और केवल हमें कंपटीशन करनी है। अगर हम कंपटीशन सकारात्मक दिशा में करें तो बेटर होगा, सकारात्मक दिशा में तो करने की यहाँ बात चल ही नहीं रही है। तो जनता भी समझने लगी है, जनता भी नैतिक रूप से उसका जो मनोवैग जो कह सकते हैं मनोवैज्ञानिक रूप से जनता को भी धक्का लगा है। तो यहाँ सब देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर वही सब चीज़ें बताई गई हैं कि जो कम्युनिस्ट पार्टी सोवियत संघ में है उसने सत्तर सालों तक यहाँ पे शासन किया है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या थी, क्योंकि इसकी जो जो आपकी प्रक्रिया थी, इसका जो कार्य कार्यशैली थी, उसकी वजह से जनता के प्रति ये जवाबदेह नहीं रह गई थी, क्योंकि जनता को अभिव्यक्ति आज़ादी थी नहीं, जनता पूछ ही नहीं सकती थी आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर लोग वही चाह रहे थे कि भाई एकदम खुलापन हो, सत्ता केंद्रीकृत ना हो, सत्ता का विकेंद्रीकरण वगैरह हो और आम अधिकारों को यहाँ पर विशेषाधिकार मिले, ठीक है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर विशेषाधिकार जो दिए गए थे वो नागरिकों को नहीं दिए गए थे, नागरिकों से ज़्यादा केवल पार्टी के लोगों को दिए गए थे, यानी पार्टी के अधिकारियों को अधिकार ज़्यादा दे दिए थे। तो इस बात से जनता और नाराज थी। जनता का कहना यह था कि हमसे तो कह रहे हो आप समतामूलक यानी समाज जो बना रहे हैं, एक समान समाज बना रहे हैं, लेकिन अपनी ही पार्टी कुछ नेताओं को आप विशेष अधिकार दे रहे हो, तो ये कहाँ का समाज समान समाज हुआ। जनता ने जो है क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दिया, प्रश्न पुटअप करना स्टार्ट कर दिया है। तो वहीं पर यहाँ पर एक विरोध स्टार्ट हुआ है और आप देखेंगे एंड में आके आते हुए परिणत यानी किसके रूप में हुआ है, एक यहाँ पर विघटन के रूप में परिणत हुआ है। अब देखिए गोर्बाचेव के भी जो प्रयास हैं वो अल्प क्यों रहे हैं, यानी गोर्बाचेव ने यह कहा था कि हम अपने देश में लोकतंत्र लेकर आएंगे, पुरानी पद्धति में सुधार करेंगे, पश्चिम की बराबरी करेंगे, लेकिन ये असफल क्यों रहे? यानी कि फिर भी इन्होंने जो तमाम प्रयास किए, गोर्बाचेव ने तमाम जो प्रयास किए, इसके बावजूद भी ये प्रयास असफल क्यों रहे? और फिर क्या हुआ कि सोवियत संघ टूट गया। अब देखिए यहाँ पर टूटने के दो रीजन हैं। पहला रीजन आपको पता ही होगा कि यहाँ पर जो इनके गोर्बाचेव के सुधार थे उनकी गति इतनी धीमी थी कि लोगों की अपेक्षाओं पर खरे नहीं उतर पाए। तमाम लोगों का मानना यह था कि भाई हमें जैसी ढील चाहिए थी, हमें जैसा लोकतंत्र चाहिए था, वो लोकतंत्र हमें मिल ही नहीं पा रहा है, यानी हम जो जैसा एक ज्वार चाह रहे थे वो है ही नहीं। तो यहाँ पर आप देखेंगे ऐसे करके लोगों की लोग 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 जो है लोगों की जो इनकी जो कार्य पद्धति है इसकी वजह से जो अपना धीरज खो बैठे हैं और निराश हो गए हैं, यानी कि भाई बेकार आदमी है, इन कुछ नहीं कर सकते हैं। लोगों को लोगों की एक आकांक्षाएं लगी हुई थी, लोग आशा लगाए बैठे थे कि भाई ये कुछ बेटर करेंगे, लोकतंत्र की दिशा में सुधार करेंगे, लेकिन ये ज़्यादा कर नहीं पाए हैं। दूसरी बात ये अपनी ही पार्टी के बुरे बन गए हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, जो कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य थे वो यही चाहते थे कि भाई जो पुरानी प्रणाली हम है वही बनी बनी रहे, जनता जिसमें मुंह ना खोल पाए और हम अपने मनमाने ढंग से शासन चलाएं।
तो यहाँ पर इस वजह से ये इनके इनसे विपरीत, इनके इनके विचारों से ये बिल्कुल विपरीत थे इनके विचार। तो इस खींचतान में क्या है, कहीं ना कहीं गोरबाचेव का समर्थन नहीं हो पाया, बल्कि गोरबाचेव पर जनमत संग्रह जो है आपस में बट गया, यानी कि एक तरफ से इनके पार्टी के ही लोग इनके खिलाफ हो गए और जनता भी इनसे संतुष्ट नहीं हो पाई है। तो इस वजह से सोवियत संघ का से लोगों का मोह भंग हो गया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे और भी जो राज्य हैं इनसे जुड़े हुए, तो वहां पर राष्ट्रवादी भावनाओं का उभार हुआ है। जैसे यहाँ पर रूस के जो बाल्टिक गणराज्य हैं, इसमें एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया आता है। देखिए ये नोट कर लेना, बाल्टिक गणराज्य कौन कौन से होते हैं, यूक्रेन और जॉर्जिया वाला पोर्शन है। तो ये जो लोग हैं, ये लोग क्या है, ये सोवियत संघ से अलग हो रहे थे, यानी कि इन्होंने क्या सोवियत संघ के विभिन्न गणराज्यों में उभार में शामिल थे। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये लोग क्या है, यानी कि ये विघटन चाहते थे, ये चाहते थे कि हम अपना अपनी संस्कृति, अपनी संप्रभुता खुद कायम रख सकें, सोवियत संघ हम पर हावी ना हो। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सोवियत संघ वाले अपनी मनमानी कर रहे थे, लेकिन एंड में आते आते आप देखेंगे ये यहाँ पर ये खेमा भी अलग हो गया है। अब देखिए यहाँ पर शुरुआत में तमाम लोग ये मानते थे कि विरोध जो स्टार्ट होगा, जो सोवियत संघ का विघटन का विरोध स्टार्ट होगा, वो मध्य एशिया से स्टार्ट होगा। तमाम लोगों का मानना ये था, यानी तमाम राष्ट्रवादी लोगों का मानना ये था कि जो राष्ट्रवादी की आकांक्षाओं का उभार सबसे पहले मध्य एशिया से होगा। क्योंकि मध्य एशिया से क्यों होगा, मध्य एशिया वाला पोर्शन जो है वो रूस से धार्मिक और नस्ली लिहाज से बिल्कुल अलग है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये स्टार्ट हुआ कहाँ से, असंतोष स्टार्ट हुआ यूरोप वाले रीजन से, यानी यूरोप में जो समृद्ध गणराज्य है, यानी जहाँ पर बताया है रूस, यूक्रेन, जॉर्जिया, बाल्टिक क्षेत्र, यहाँ पर सबसे ज़्यादा विरोध पहले हुआ। यहाँ से यहाँ की जनता ने सबसे पहले यहाँ पे विरोध किया और इस वजह से यहाँ पर कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि यहाँ पर इसकी कीमत सोवियत संघ को चुकानी पड़ी और सोवियत संघ का अंत में विघटन हो गया। ये हमें देखने को यहाँ पर मिलेगा। अब देखिए विघटन की परिणतियां क्या क्या बनी, क्या क्या परिणाम निकले, वो हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए इससे पहले थोड़ा सा एक नेता इनके जो है, नेताओं का जिक्र हम यहाँ पर कर लेते हैं वन बाई वन। देखिए पहले नेता के रूप में आप जानते हैं जोसेफ स्टालिन, रशियन क्रांति में इनका नाम तो आपने सुना ही होगा। तो लेनिन के उत्तराधिकारी हैं और सोवियत संघ को मजबूत बनाने का दौर चला है, ठीक है। इन्होंने नेतृत्व जो किया 1924 से 53 तक किया है। आप देखेंगे खास करके सामूहिक, यानी कि जो खेती का बलपूर्वक सामूहिकरण करवाने वाले यही व्यक्ति हैं, यानी खेती जो आप देख रहे होंगे कम्यून सिस्टम लाने वाले व्यक्ति कौन है, यही है आपके जोसेफ स्टालिन है। क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा भी था। दूसरे विश्व युद्ध में जीत का श्रेय भी इन्हें जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक रवैया इनका जो है वो तानाशाही वाला रवैया, अपने विरोधियों को चुन चुन कर कुचलने का रवैया, तानाशाह थे ये। मतलब जो इन्होंने जो सब कुछ जो करवाया है वो तानाशाही के दम पे करवाया है। समता रोटी लोग खाएंगे, यानी रोटी एक जैसी खाएंगे, कपड़े एक जैसे पहनेंगे, एक खेतों में इस तरह से काम करेंगे, एक ही फसल उगाएंगे। तो ये सब तानाशाही रवैया इन्होंने ही अपनाया था, जोसेफ स्टालिन ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक व्यक्ति और हैं यहाँ पर सोवियत संघ के नेता, देखिए इनका नाम भी आपने सुना है, निकिता क्रुश्चेव। आपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा, यानी पिछले आपके जो वो आपका पहला चैप्टर है, वहां पर आपने इनका नाम भी देखा था। तो ये 1894 से 1971 तक रहे हैं, सोवियत संघ के राष्ट्रपति रहे 1953 से 64 तक रहे हैं। और ये स्टालिन के आलोचक हैं, समर्थक नहीं हैं, आलोचक हैं। खास करके इन्होंने जो पश्चिमी देश हैं यूएसए के साथ शांतिपूर्ण सहअस्तित्व के लिए सुझाव यानी कि सुझाव रखा है इन्होंने। इसके अलावा यहाँ पर क्यूबा मिसाइल संकट में इनका नाम आता है। 1962 का जो क्यूबा मिसाइल संकट है तो उन उनमें यहाँ पर निकिता क्रुश्चेव का नाम आता है यहाँ पर, ये आपने कल ही पढ़ा है। आगे बढ़ते हैं, अब एक नेता और हैं यहाँ पर, यहाँ पर है लियोनिड ब्रेजनेव, ये भी सोवियत संघ के राष्ट्रपति हैं इनके बाद। तो यहाँ पर एशिया की सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था का सुझाव इन्होंने दिया है, ठीक है। अमेरिका के साथ संबंधों में तनाव की कमी के दौर में संबंध रहे हैं। इसके अलावा जो चेकोस्लोवाकिया में जन विद्रोह हुआ है, अफगानिस्तान आक्रमण हुआ है, वहां पर भी ये शामिल रहे हैं। तो ये इनका ब्रेजनेव का थोड़ा सा जिक्र है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, सोवियत संघ के जो नेता हैं मिखाइल गोर्बाचेव, जिन्होंने सुधारों का प्रयास किया, लोकतंत्र लाने का प्रयास किया, ये अंतिम राष्ट्रपति हैं सोवियत संघ के। यानी कि यहाँ पर जो आपकी इन्होंने जो आपकी पेत्रोस्तिका है इसका पुनर्रचना की है। इसके अलावा यहाँ पर यानी कि खुलेपन इन सब के बीच में, यानी कि इन्होंने कहा जो है जो अमेरिका के साथ होड़ चली आ रही थी हथियारों की, यानी कहीं ना कहीं ये पश्चिम की जो विचारधारा उसके समर्थक हैं। ये चाहते थे कि हमारे देश का विकास ही पश्चिमी अर्थव्यवस्था की तरह ही हो। तो यहाँ पर ये सब देखेंगे। जर्मनी के एकीकरण के दौरान ये थे, ठीक है, शीत युद्ध की समाप्ति में इन, इनका योगदान है। तो ये आपने मिखाइल गोर्बाचोव के बारे में अभी पढ़ रहे थे आप। बोरिस येल्त्सिन, जिसकी वजह से यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका सोवियत संघ है इसका विघटन हुआ है। तो यहाँ पर रूस के पहले चुने हुए राष्ट्रपति हैं ये, यानी पहले चुने हुए राष्ट्रपति हैं, यानी जनता की आम सहमति से, समझ रहे होंगे आप, ठीक है। तो यहाँ पर गोर्बाचेव द्वारा मास्को के मेयर मेयर बनाए गए थे। इसके अलावा यहाँ पर इन सब के बारे में यही इतिहास लिखा है। 1991 में सोवियत संघ के शासन के खिलाफ विरोध का नेतृत्व भी किया था इन्होंने। विघटन में केंद्रीय भूमिका निभाई है, ठीक है। ये सब चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। और जो रूसी साम्यवाद से पूंजीवाद की ओर संक्रमण के दौरान रूसी लोगों को हुए कष्ट के लिए जिम्मेदार ठहराया गया है इन्हें, यानी कि पूंजीवाद के समर्थक हैं कहीं ना कहीं, तो इनके बारे में भी हमने देख लिया है। थोड़ा सा घटनाक्रम हम सोवियत संघ के विघटन का घटनाक्रम और देख लेते हैं कि घटनाक्रम कैसे चला, कैसे कैसे यहाँ पर घटनाक्रम जो आगे बढ़ा। मार्च उन्नीस सौ पचासी, देखिए यहाँ पर उस समय आपने ऊपर पढ़ा है कि जो मिखाइल गोर्बाचेव है सोवियत संघ की कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव बनाए गए हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर इन्होंने अपने सुधारों की एक श्रृंखला स्टार्ट की है, सुधार करने चाहिए। उसी समय 1988 में क्या होता है, जो लिथुआनिया में आज़ादी के लिए आंदोलन स्टार्ट हो जाता है। बाल्टिक कंट्री है एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, तो यहाँ पर एक लिथुआनिया में क्या है, आज़ादी के लिए संघर्ष स्टार्ट हो जाता है।
अक्टूबर 1989 तक आते आते यहाँ पर सोवियत संघ की घोषणा के वार्सा समझौते के सदस्य अपना भविष्य तय करने के लिए स्वतंत्र हैं। यानी कि यहाँ पर जो वार्सा पैक्ट हुआ था, जिसके तहत आपने देखा होगा, यानी कि आपने एक तो देखा नाटो 1949 में और 1955 में वार्सा पैक्ट हुआ। वार्सा पैक्ट के तहत क्या था कि पूर्वी यूरोप वाला हिस्सा इनके कब्जे में आ गया था। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया था, जर्मनी का जो विभाजन कर दिया था, जर्मनी के लोगों के बीच में एक दीवार खड़ी कर दी गई थी। तो एंड में 1989 में आकर इन्हें झुकना पड़ा है। झुकना पड़ा है तो भाई ऐसे में आकर यहाँ पर क्या होता है, नवंबर में बर्लिन की दीवार गिराई गई है। यहाँ पर जनता ने ही बर्लिन की दीवार को गिरा दिया, क्योंकि जनता समाजवाद वाली शासन में नहीं नहीं रहना चाहती थी, जनता अपने पूर्व जर्मनी में ही समायोजित होना चाहती थी। ठीक है, यहाँ पर यह देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आगे क्या होता है, फरवरी 1990 में क्या होता है, यहाँ पर यहाँ पर यह देखने को मिलता है जो गोर्बाचेव है <clears throat> इन्होंने जो है सोवियत संघ संसद ड्यूमा के चुनाव के लिए बहुदलीय राजनीति की शुरुआत की है। ठीक है, तो ऐसे करके यानी बहुदलीय राजनीति आने से एकाधिकार समाप्त हो गया है, यानी केवल एक पार्टी का ही अधिकार समाप्त हो गया है, यानी स्टार्टिंग इन्होंने की है। आप देखेंगे जून 1990 रूसी संसद ने सोवियत संघ से अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी है। उन्नीस सौ इक्यानवे में चुनाव हुए हैं, ठीक है, और ऐसे करके आप देखेंगे येल्सिन ने कम्युनिस्ट पार्टी से इस्तीफा देकर ये रूस राष्ट्रपति चुने गए हैं यहाँ पर बाद में। ऐसे करके आप आगे देखेंगे तो ऐसे करके घटनाक्रम यहाँ पर बाद में आगे बढ़ता चला गया है। तो ये सब चीज़ें हम देखेंगे। अब देखिए ये बताया सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ है, दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ है। अब देखिए सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में यहाँ पर एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया यानी बाल्टिक गणराज्य हैं, ये सोवियत यानी कि संयुक्त राष्ट्र के सदस्य बने हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ है, रूस, बेलारूस और यूक्रेन ने 1922 में सोवियत संघ के निर्माण से संबंधित संधि जो है उसको समाप्त कर दिया है। तो ऐसे करके Armenia, Azerbaijan, Moldova, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan ये भी राष्ट्रकुल देशों में शामिल हो गए हैं। ठीक है, और जॉर्जिया 1993 में राष्ट्रकुल का सदस्य बना है। तो ये सब चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। ठीक है, तो ये पूरा इतिहास यहाँ पर इसका जो है डिफाइन करने की कोशिश की गई है। लेकिन ये हम हमारा जो सरोकार है वो मेन मेन घटनाक्रमों से है, पूरे घटनाक्रमों से हमारा सरोकार नहीं है, ये आप जान लीजिए। आगे बढ़ते हैं, विघटन की परिणतियां क्या क्या बनी हैं। देखिए विघटन के तीन परिणाम हुए हैं। पहला परिणाम ये हुआ है कि दूसरी दुनिया का पतन हो गया है, इसी के साथ शीत युद्ध समाप्त हो गया है। और शीत युद्ध समाप्त होने से जो दोनों सेनाओं के बीच होड़ चली आ रही थी, हथियारों की तेज होड़ चली आ रही थी, परमाणु हथियारों का संचय संचय चला आ रहा था, तो कहीं ना कहीं इन सब में जो है समाप्त हो गई है और एक नई शांति की संभावना को यहाँ पे जन्म मिला है कि अब शांति कायम होगी। तो ये सब चीज़ें देखने को मिली हैं। दूसरी बात यह है कि भाई अब जो विश्व की राजनीति है उसमें शक्ति संबंध बदल गए हैं, यानी कि यहाँ पर अब नई नई संस्थाएं निकल कर आई हैं, तो वहाँ पर शक्ति संबंध जो थे वो कहीं ना कहीं बदल गए हैं। अब अपेक्षा ये की जा रही थी कि जब सोवियत संघ का विघटन हो जाएगा तो जो विश्व है वो बहु यानी कि आप कहें, ये मान सकते हैं कि वो किसी एक शक्ति के हाथ में नहीं रहेगा, बहुत शक्तिशाली संपन्न हो जाएगा। यानी यहाँ पर बहुत सारे शक्तिशाली देशों का उदय होगा, दो ध्रुवीय देश नहीं रहेगा, बहुत ध्रुवीय रह जाएगा, यानी बहुत सारे छोटे छोटे देशों का उदय होगा और वो भी अपनी शक्ति आगे बढ़ाएंगे। इस तरह की बात कही जा रही थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। यानी शीत युद्ध की समाप्ति के बाद भी अमेरिका जो है यहाँ पर का दबदबा कायम हुआ है और अमेरिका यहाँ पर फिर से आगे बढ़कर निकला है। ये यहाँ पर देखेंगे, यानी कि बहुत ध्रुवीय विश्व की बात चल रही थी, लेकिन नहीं, यहाँ पर अमेरिका फिर से यहाँ पर अकेली महाशक्ति बन बैठा है उस समय। ठीक है, यहाँ पर जो संस्थाएं हैं, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जैसी जो संस्थाएं हैं, इन्होंने जो है जो है ये ताकतवर संस्थाएं बन गई हैं। ताकतवर बनने का रीजन क्या है? क्योंकि जो नए नए देश सोवियत संघ के खेमे से आज़ाद हुए थे उन्हें पैसे की जरूरत थी, तो यहाँ पर इन संस्थाओं ने इन देशों को पैसा दिया है और पैसा देने की वजह से ये, ये जो देश हैं इन संस्थाओं के कर्जदार हो गए हैं, यानी कि ठीक है, कर्ज यानी दार हो गए हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि भाई कौन कौन से देशों का उदय हुआ है। अब नए देशों का उदय जो हुआ है, यानी कि यहाँ सभी देशों की एक स्वतंत्र पहचान और पसंद है। जैसे खासकर बाल्टिक और पूर्वी यूरोप के देश यूरोपीय संघ से जुड़ना चाहते हैं, यानी नाटो का हिस्सा बनना चाहते थे। यानी जो पूर्वी यूरोप वाले देश हैं वो वार्सा पैक्ट में नहीं रहना चाहते थे, उनका मानना यह था कि हम तो नाटो में ही जुड़ेंगे। मध्य एशियाई देश जो है अपनी भौगोलिक स्थिति का फायदा उठाकर लाभ उठाना चाहते थे, यानी भौगोलिक स्थिति इनकी बेटर इसलिए है क्योंकि अब देखिए यहाँ पे मध्य एशियाई देशों के पास एक अपॉर्चुनिटी ये थी, जैसे अमेरिका से अगर पैक्ट कर लेते तो अमेरिका क्या करता, इनके देशों के बीच की जमीन यूज करता और इस जमीन पर क्या है सैन्य बेस वगैरह, अपना सैनिक अड्डा वगैरह बना लेता। उससे क्या हो जाता, नीचे चाइना है, ऊपर रसिया है, साइड में यूरोप वाला रीजन है, यानी कि यहाँ पर अमेरिका को, अमेरिका की यहाँ पर एंट्री होने की वजह से ये होता मध्य एशिया वाली पोर्शन में कि वो तीन तीन लोगों पर नियंत्रण बना सकता था। तो इस वजह से यहाँ पर सामरिक दृष्टि से ये क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंट था, मध्य एशिया वाला क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंट था। दूसरी बात यह है संसाधनों के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट था। तो यहाँ पर जो मध्य एशियाई देश हैं इन्होंने क्या किया, रूस के साथ भी अपने रिश्ते मजबूत किए हैं, पश्चिमी देश खास करके अमेरिका, चाइना के साथ भी अपने संबंध स्थापित किए हैं। यानी कि ये भी चाहते थे कि हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम भी उभर कर सामने आए। इस जो हमारा सोवियत संघ के साथ हम मिलकर जो चल रहे थे और हमारी पहचान कहीं ना कहीं छुप गई थी, उस पहचान को हम बिल्कुल साइड में हटा दें और अपनी पहचान को फिर से उजागर करें। अब साम्यवादी शासन के बाद शॉक थेरेपी। शॉक थेरेपी का मतलब क्या होता है? शॉक का मतलब होता है कहीं ना कहीं आघात पहुंचाना, यानी कि कोई हम शॉक दे दें, यानी कोई हम चोट पहुंचा दें, उसके बाद उपचार करें, उसे शॉक थेरेपी कहते हैं। क्योंकि यहाँ पर इन देशों में आपने देखा सोवियत संघ वाली जो प्रणाली रही, रही वहाँ पे साम्यवाद वाली प्रणाली रही, और साम्यवाद वाली प्रणाली में पूरा का पूरा नियंत्रण किसका रहा, केंद्रीय सरकार का रहा। और केंद्रीय सरकार ने अपनी मनमर्जी से सत्ता चलाई। मनमर्जी से सत्ता चलाने की वजह से क्या हुआ, जनता को एक भारी खामियाजा उठाना पड़ा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे शुरुआत में अच्छा खासा यहाँ पर जो है अत्याचार हुआ है और बाद में देखेंगे पूंजीवादी मॉडल अपनाया गया है। तो पूंजीवादी जो मॉडल अपनाया गया है तो उस मॉडल को लेकर विश्व बैंक ने और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने इस मॉडल को जो है शॉक थेरेपी का नाम दिया है। यानी इनका मानना ये है, पहले तो आपने साम्यवाद का, साम्यवाद की आड़ में जनता पर अत्याचार कर लिए, अब आप पूंजीवाद को बढ़ावा दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप शॉक थेरेपी दे रहे हैं, यानी कि आघात पहुंचाकर उपचार करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जो भी यहाँ पर पंद्रह के पंद्रह गणराज्य अलग हुए हैं, हर देश में एक ही होड़ मची हुई है कि भाई पूंजीवादी अर्थव्यवस्था अपनानी है। यानी कि यहाँ पर अब जो मिल्कियत है, पहले जो सरकार के नियंत्रण नियंत्रण में हुआ करती थी, अब वहाँ पर उस पर निजी स्वामित्व होगा। राज्य की क्षमता का निजीकरण किया जा रहा है, व्यावसायिक स्वामित्व के ढांचे को अपनाने की बात की जा रही है, सामूहिक फार्मों को अब जो है निजी फार्मों में तब्दील कर दिया गया है और अब ऐसे करके पूंजीवादी पद्धति यहाँ पर स्टार्ट कर दी गई है। यहाँ पर हमें यह देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर शॉक थेरेपी की मानो जो है शॉक शॉक थेरेपी के जो भी सलाहकार हैं या इसके जो है मानने वाले हैं, उनका मानना यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार करके ही यहाँ पर विकास किया जा सकता है। और ऊपर ही बात ये भी बात ये बात ये भी कह रहे हैं कि भाई मुक्त व्यापार जब तक नहीं होगा तब तक हमारी अर्थव्यवस्था का विकास भी नहीं होगा। यानी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को क्या चाहिए, यानी इसे वित्तीय खुलापन चाहिए, मुद्राओं का आपसी परिवर्तनीयता होनी चाहिए, एक्सचेंज होना चाहिए। तो ऐसे में यहाँ पर मुक्त व्यापार नीति आगे बढ़ेगी और हमारा जो है इकोनॉमी भी डेवलप हो पाएगी, ये मानना है यहाँ पर इन लोगों का। तो ऐसे करके बातें, ये सब बातें हुई हैं यहाँ पर। बहरहाल यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो भी ये देश आज़ाद हुए हैं, हर कोई देश अपना संपर्क पश्चिमी मुल्कों से जोड़ रहा है, ताकि ये भी नहीं लग रहा था पश्चिमी देश पूंजीवादी देश हैं, पूंजीवादी संपन्नता में आगे हैं, तो हम पश्चिमी देशों के साथ जुड़ जाएंगे तो हमसे उनसे हमें टेक्नोलॉजी वगैरह मिलेगी, उनके साथ हमारा भी आर्थिक विकास हो जाएगा। तो हर देश ने यही चाहा है कि हम पश्चिमी देश के साथ अपने संबंध स्थापित कर लें। अब देखिए शॉक थेरेपी का परिणाम क्या हुआ, यानी कि जो जो निजीकरण वाली नीति लेकर आए हैं उसका परिणाम क्या हुआ है। उसका परिणाम देखिए हितकर नहीं रहा है। उसका परिणाम ये हुआ है, इस क्षेत्र का जो विकास है, आर्थिक विकास है, वो बिल्कुल ठप्प पड़ गया है। क्यों ठप्प पड़ने का रीजन ये था कि शॉक थेरेपी जो अपनाई गई थी उसे अपनाने में इनका कोई प्लानिंग नहीं थी, यानी जो तरीका जो है था वो बिल्कुल गलत था। यानी कि यहाँ पर अगर हम देखें, ये जनता के लिए आनंद लोक तक नहीं ले जा गई, यानी जनता को आनंद नहीं दिलाया इसने। आप देखेंगे यहाँ पर इसे लाने से क्या हुआ, अर्थव्यवस्था पूरी तरह से नष्ट हो गई, जनता को बर्बादी की मार झेलनी पड़ी। लगभग 90% उद्योग निजी हाथों में, कंपनियों में चले गए। अब चूंकि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर जो पुनर् जो आपका पुनर्निर्माण का काम था, अब यहाँ पर सरकार नहीं कर रही है, बल्कि यहाँ पर सरकार द्वारा जो निर्देशित औद्योगिक नीति के बजाय बाजार की ताकतें कर रही हैं पुनर्निर्माण।
और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो जो गवर्नमेंट ने जो जो प्रॉपर्टियाँ बेची हैं वो औने पौने दाम पर बेची हैं। यानी कि औने पौने दाम का मतलब क्या है, यहाँ पर कंपनियों ने बोली लगाई है, यानी मानते हैं किसी की सौ करोड़ रुपए की कीमत है, अब सौ करोड़ वाली चीज़ पाँच करोड़ में चली जाए तो नुकसान तो होगा ही होगा। अब पाँच करोड़ में कोई फैक्ट्री लेने के बाद और पाँच करोड़ में फैक्ट्री लेने के बाद वहाँ के उत्पाद जो निकले उन पर राज्य का नियंत्रण नियंत्रण ना हो, कंपनी अपनी मनमर्जी से बेचे तो क्या होगा, जनता पर ही तो बोझ पड़ेगा। तो यहाँ पर वही होगा। तो यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर उद्योगों की कीमत कम से कम करके आंकी गई थी, औने पौने दामों में जो कंपनियां बेची गई, इस वजह से यहाँ पर अर्थव्यवस्था बिल्कुल ठप पड़ गई। ज़्यादातर देखेंगे यहाँ पर कालाबाजारियों के हाथों में यहाँ पर हर चीज़ का नियंत्रण आ गया है और सत्ता का मनमाने ढंग से उपयोग कर रहे हैं। यहाँ पर इसी समय में हमें देखने को ये मिलेगा कि जब ये कंपनियों की नीलामी वगैरह हो रही थी, पूरा प्राइवेटाइजेशन यहाँ पर हो रहा था, तो यहाँ की रूस की जो मुद्रा है रूबल, ध्यान रखना रूस की मुद्रा कौन सी है, रूबल, तो यहाँ पर इसमें भी गिरावट आई है। जो इन्फ्लेशन है, यानी मुद्रा स्फीति है, वो बहुत ज़्यादा हो गई, यानी लोगों के पास जो जमा पूंजी है अब वो पूंजी बिल्कुल खत्म होने लगी है, ठीक है, यानी जमा पूंजी खत्म होती जा रही है, जमा पूंजी संसाधन बहुत कम आ पा रहे हैं और रूस की हालत बहुत ज़्यादा बिल्कुल बेकार होती जा रही है। यहाँ पर हम देखेंगे 1989 में जो उनकी आर्थिक वृद्धि थी, सकल घरेलू उत्पाद में जो वृद्धि थी वो 1999 में बहुत कम रह गई है, उससे भी 89 से नीचे 99 में रह गई है। यहाँ यानी बताया गया रूस ने खाद्यान्न का उत्पादन आयात शुरू किया है। नहीं 99 में जो वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद की तुलना की जाए 1989 से तो वो बिल्कुल नीचे, 1989 से भी नीचे है, ये बताया गया है यहाँ पर। तो ऐसे करके देखेंगे अब यहाँ पर जो समाज बन रहा है, अब समाज में बड़ा यहाँ पर असंतोष व्याप्त है, हर जगह गरीबी का हाल है, क्योंकि यहाँ पर नए जो सुधार किए जा रहे हैं, आर्थिक सुधार किए जा रहे हैं, उनसे गरीबी बढ़ी है। क्योंकि पहले लोगों के पास जो था गवर्नमेंट का फेवर था, अब गवर्नमेंट ने तो अचानक से ख़त्म कर दिया कि भाई अब आप स्वतंत्र हैं, जो ज़मीनें थी जब ज़मीनें थी उनकी नीलामी स्टार्ट कर दी। अब जो जनता जो शुरुआत में अपनी ज़मीन गवा बैठी थी, अब जनता को कुछ नहीं मिला यहाँ पर। तो यहाँ पर समाज में एकदम देखेंगे अमीर गरीब वाली खाई फिर से क्रिएट होने लगी है। मध्य वर्ग जो था वो हाशिए पर चला गया था, यानी या तो वो बिल्कुल बिखर गया है या फिर देश छोड़ के चला गया है। यहाँ पर माफिया वर्ग, ठीक है, इसका उदय हो गया है। माफिया वर्ग का मतलब जान रहे हैं आप, ऐसे लोग जिन्होंने इन संस्थाओं को खरीदा है, फैक्ट्रियों को खरीदा है, सरकार के उपक्रमों को खरीदा है, उनका उदय हुआ है। ज़्यादातर आर्थिक गतिविधियां इन्हीं माफिया वर्ग के लोगों के हाथों में आ गई हैं। तो कहीं ना कहीं इन्होंने जो औने पौने दाम से यहाँ पर अपना शासन चलाना स्टार्ट कर दिया है, यानी अमीर और ज़्यादा अमीर हो रहे हैं, गरीब और ज़्यादा गरीब हो रहे हैं, और ऐसे करके अमीर गरीब वाले भी की जो खाई है यहाँ पर और तीव्र हो गई है। यानी कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर शॉक जो थेरेपी इन्होंने बनाई थी, उस शॉक थेरेपी की वजह से रीजन क्या था शॉक थेरेपी के जो लाने का, तो उस रीजन को ये जो है प्रॉपर वे में नहीं ला पाए, प्लानिंग नहीं कर पाए, और प्लानिंग ना करने की वजह से हड़बड़ी में जो चीज़ें की उसकी वजह से पूरा खामियाजा जनता को भुगतना पड़ा है। दूसरी बात यह है, जो संविधान निर्माण वाला प्रोसेस आता है, संविधान का निर्माण भी प्रॉपर वे में ये नहीं कर पाए हैं। संविधान भी हड़बड़ी में तैयार किया गया है। यानी रूस में क्या किया है, रूस में क्या किया है, रूस में यहाँ पर रूस सहित जो अधिकांश देश हैं इसमें राष्ट्रपति को ही कार्यपालिका का प्रमुख बना दिया है। यहाँ पर राष्ट्रपति के हाथ में ही पूरी शक्तियां दे दी हैं, तो ऐसे में संसद की शक्ति यहाँ पर कम हो गई है। मध्य एशिया में भी कुछ ऐसा ही हुआ है, यानी मध्य एशिया में जो पूरी पूरी शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति के हाथ में पहुंच गई, जैसे तुर्कमेनिस्तान है, उज्बेकिस्तान में, या राष्ट्रपतियों ने अपने कार्यकाल को दस सालों तक अपने पद को बहाल कर दिया और अगले दस सालों तक खुद का पद बढ़ा लिया। इसके अलावा जो इनके फैसलों में विरोध करने की अनुमति बिल्कुल नहीं दी गई, यानी कह सकते हैं तानाशाही का युग यहाँ पे स्टार्ट हो गया, क्योंकि यहाँ पे जल्दबाजी में पूरे निर्णय लिए गए और जल्दबाजी में निर्णय लेने की वजह से क्या हुआ, यहाँ पे प्रॉपर रूप से लोकतंत्र का निर्माण नहीं हो पाया। परिणाम ये हुआ कि ये देश सबके सब गृह युद्ध की कगार पर खड़े हो गए, गृह युद्ध में आकर चले गए। यानी रूस सहित आप देखेंगे अधिकांश देशों की अर्थव्यवस्था जो है दो हज़ार सन 2000 के बाद में स्टार्ट हुई है। यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर रूस ने कैसे स्टार्ट की है। रूस ने यहाँ पर बताया गया है कि रूस के कुछ क्षेत्र में संसाधन है, तेल, प्राकृतिक गैस, ये सब चीज़ें मौजूद हैं। तो रूस, कजाकिस्तान, तो ये तेल गैस के बड़े उत्पादक हैं। तो इन्होंने क्या किया है, यहाँ से एक तो तेल बेच भी रहे हैं, दूसरी बात है यहाँ से तमाम पाइपलाइनें जा रही हैं, उनसे इन्हें टैक्स वगैरह मिल रहा है। तो ऐसे करके इन्होंने जो है फिर से अपनी यहाँ की इकोनॉमी को डेवलप करने का प्रयास किया है। लेकिन बहरहाल यहाँ पर इस क्षेत्र में संघर्ष और तनाव बना रहा लगातार, यानी कि यहाँ पर बना रहने का रीजन क्या है आपने देखा होगा, क्योंकि लोकतंत्र स्थापित करने के लिए संविधान जो बनाया गया था जल्दबाजी में बनाया गया था। तो ऐसे में यहाँ पर कहीं ना कहीं इन देशों में जो संघर्ष की स्थिति क्रिएट हो गई, गणराज्यों में गृह युद्ध, बगावत, ये सब आम बात यहाँ पे चलती रही, ये हमें देखने को मिलेगा यहाँ पर। यहाँ पर ऐसे यहाँ पर देखें बताया गया रूस में कुछ ऐसे हिस्से भी हैं जहाँ पर अच्छा खासा हिंसक आंदोलन हुआ, जैसे यहाँ चेचन्या है, दागिस्तान है, यहाँ पर अलगाववादी आंदोलन चले। अलगाववाद का मतलब जानते हैं बिल्कुल रूस से अलग होकर अपना एक अलग देश बनाएंगे। तो इनसे निपटने के लिए रूस ने क्या है जो है बमबारी की है, यानी मानवाधिकारों का उल्लंघन भी हुआ है, ये सब चीज़ें यहाँ पर हुई हैं। अन्य देशों में भी यही हुआ। एशिया में दस सालों तक यहाँ पर जो है तजाकिस्तान में देखेंगे गृह युद्ध चला है। अजरबैजान में जो है एक प्रांत है अजरबैजान का, नगरनो, यहाँ पर कराबा नहीं नगरनो कराबाख है, यहाँ पर ये अर्मेनिया से अलग होकर ये चाहते हैं, यानी कि यहाँ के कुछ स्थानीय लोग अर्मेनिया से अलग होकर अर्मेनिया से मिलना चाहते हैं। अब देखिए एक बात मैं आपको हिंट देना चाहूँगा, आपके सामने ये सब जो नाम आ रहे हैं इसके लिए आप ऑक्सफोर्ड एटलस वाली किताब निकाल कर आप वहाँ पर देख लें, क्योंकि मेरे पास अभी यहाँ पर नेट नहीं है, इंटरनेट नहीं है प्रॉपर वे में, और जो कि मैं आपको बार बार ये बार बार मैप पर आपको दिखा सकूँ, तो आप लोगों से गुजारिश इतनी है। अभी जो वर्तमान में जो भी देश हैं, अर्मेनिया, अजरबैजान, ये कहाँ कहाँ पड़ रहे हैं, कौन किसके साथ बॉर्डर शेयर कर रहा है, ये आप अपने गूगल मैप पे देख लो या फिर ऑक्सफोर्ड एटलस मैप पर देख लो, तभी ये चीज़ें बहुत बेहतर बेटर ढंग से क्लियर होंगी, वरना मेरे हिसाब से आपका पढ़ना व्यर्थ हो जाएगा। मेरा मानना यही है।
तो यहाँ पर सभी जगहों पर यही हाल था, यूक्रेन, किर्गिस्तान, जॉर्जिया, हर जगह संघर्ष की स्थिति बनी हुई थी। रीजन यही था क्योंकि यहाँ पे जल्दबाजी में देश आज़ाद हो गए हैं, जल्दबाजी में यहाँ पर जो है देशों का जो है संविधान लिखा गया है, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर एक आम बात बनी हुई थी। तो बहरहाल कुछ जगहों पर शांति कायम हुई है, कुछ जगहों पर अभी भी संघर्ष चल रहे हैं, तो वो आज भी है। अब यहाँ पर बताया गया है कि जो मध्य एशियाई रीजन है, यहाँ पर हाइड्रोकार्बन यानी पेट्रोलियम के अच्छे खासे भंडार हैं। तो अभी वर्तमान में देखेंगे ये क्षेत्र जो है तेल कंपनियों के लिए प्रतिस्पर्धा का अखाड़ा बना हुआ है। दूसरी बात मैंने आपको ऊपर भी बताई थी कि ये जो क्षेत्र है मध्य एशिया वाला, ये रूस, चीन और अफगानिस्तान से सटा हुआ है। तो यहाँ पर 9/11 की जो घटना घटित हुई है अमेरिका में, यानी कि 9/11 का हमला जो हुआ था, 11 सितंबर को हमला हुआ था 2001 में, तो उसके बाद अमेरिका ये चाहता है कि यहाँ पर आर्मी बेस बनाया जाए। आर्मी बेस बनाने का एक फ़ायदा ये है कि जो जो टेररिस्ट टाइप कंट्री है, जैसे अफगानिस्तान में जो तालिबान का आतंक है, ठीक है, अब आईसिस का आतंक बढ़ रहा है, तो इनको रोकने के लिए अमेरिका ये चाह रहा है कि यहाँ से अमेरिका ने जो अपने बेस भी बनाए हैं यहाँ पर, कि यहाँ से इन लोगों पर हम प्रत्यक्ष रूप से जो है नियंत्रण कर पाएंगे। दूसरी बात, इससे ये भी फ़ायदा मिलेगा कि ऊपर रसिया है, चाइना है, इनकी भी, इनको भी देख पाएंगे, मॉनिटर कर पाएंगे, कोई दिक्कत होती है तो इनसे भी हम जो बदला ले पाएंगे। अब देखिए, रूस ये बार बार कहता है कि रूस ये कह रहा है मध्य एशियाई देशों के साथ कि भाई आप हमारे फेवर में ही रहो, यानी ये रूस ये चाह रहा है कि आप हमारे फेवर में ही रहो क्योंकि आप हमारे निकटवर्ती देश भी हो और हमारे लिए विदेश भी हो, हमें जो है मिलजुल कर अपना जो काम चलाना चाहिए। तो ऐसे करके आप देखेंगे कि नए संबंध यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं। बहरहाल यहाँ पर एक ऐसा भी देश है, इन सोवियत संघ से विघटन हुआ एक ऐसा भी देश है जहाँ पर कोई भी किसी प्रकार का संघर्ष विराम नहीं हुआ, वो था चेकोस्लोवाकिया। यहाँ पर चेक और स्लोवाकिया नाम से दो नए देश बने, यहाँ पर कोई संघर्ष नहीं हुआ है, बड़े आराम से शांतिपूर्वक तरीके से हो गया है। सबसे ज़्यादा गहन संघर्ष जो है आपका बाल्कन रीजन में रहा है, यानी कि युगोस्लाविया में हुआ है। यहाँ पर युगोस्लाविया दो प्रांतों में टूट गया है, ठीक है, कई प्रांतों में टूट गया है ये, ठीक है, इसमें बोस्निया, हार्जेगोविना, स्लोवेनिया, क्रोएशिया, ठीक है, ऐसे करके स्वतंत्र देश बने हैं। तो आप देखेंगे किस तरह से यहाँ पर एकदम जो सोवियत संघ का विघटन हुआ, सोवियत संघ के विघटन के बावजूद भी 10 सालों तक कोई भी देश प्रॉपर रूप से बन के खड़ा नहीं हो पाया है। सभी देश आपस में लड़ने झगड़ने में, गृह युद्ध की शिकार में, या फिर जो गलत तरीके से संविधान का निर्माण हुआ उसकी चपेट में आ गए हैं। तो हमें यहाँ पर यह देखने को मिला है। अब यहाँ पर हम भारत के संबंध संदर्भ में देखेंगे कि भाई भारत का रवैया कैसा रहा है। देखिए यहाँ पर एक छोटा सा यहाँ पर एक बॉक्स में आर्टिकल दिया हुआ है कि उज्बेकिस्तान में हिंदुस्तानी फिल्मों की धूम। देखिए यहाँ पर क्या है, आपका जो मध्य एशिया वाला रीजन है, यहाँ पर हिंदुस्तान की जो बॉलीवुड है उसके कलाकारों को, इनकी फिल्मों को बहुत ज़्यादा लाइक किया जाता है, बहुत ज़्यादा लाइक किया जाता है। खास करके यहाँ पर आपकी जो पुरानी हिंदी फिल्में हैं उनको यहाँ पर बहुत पसंद करते हैं। ये लोग जो है हिंदी नहीं जानते, बड़े देखिए, आश्चर्य की बात यह है कि इन लोगों को हिंदी नहीं आती, लेकिन यहाँ पर उनकी जो है, इनके हाव भाव जो भाव भंगिमाएँ होती हैं एक्टर, एक्ट्रेस के चेहरे की, उसे ही ये देखकर मतलब मनमोहित हो जाते हैं। तो यहाँ पर हिंदी फ़िल्मों का जो है अच्छा खासा यहाँ पर क्रेज है इस क्षेत्र में, और खास करके रसिया तक के रीजन में हिंदी फ़िल्मों का अच्छा खासा क्रेज है। यहाँ पर एक एक्टर हैं राज कपूर जी, वो यहाँ पर घर घर में फ़ेमस हैं। यानी कि यहाँ पर लोग लोग सही से उच्चारण ना जानते हों, लेकिन संगीत भी पकड़ लेते हैं। उच्चारण जो भी हो उनका, उच्चारण से मतलब नहीं है कि हिंदी गाने का उच्चारण क्या होगा, उसका अर्थ क्या होगा, उससे कोई मतलब नहीं है। अर्थ चाहे नहीं मालूम हो, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर उनका उच्चारण जो करते हैं, उसको जो गीत को जैसे हम गा लेते हैं, जैसे हमने देखा होगा आपने, तमाम अंग्रेजी गाने हैं, बच्चे जो हैं आसपास के देखते होंगे, अंग्रेजी गानों को बड़े आराम से गा लेते हैं, वो जानते नहीं है कि अंग्रेजी में ये इसका मतलब ये है, नहीं। तो वैसे ही यहाँ के लोग जो है हिंदी गाने वो गा तो लेते हैं, उसमें उनका अर्थ नहीं मालूम है। एक तरह से हम कह सकते हैं कि यहाँ के लोग जो है काफ़ी सारे दीवाने हैं हिंदी को लेकर, हिंदी गानों को लेकर। उसके बारे में यहाँ पर एक आर्टिकल ये लिखा लिखा हुआ है। अब यहाँ पर हम देखेंगे पूर्व साम्यवादी देश और भारत, यानी कि जो देश पहले सभी साम्यवादी ही हुआ करते थे, सोवियत संघ के विघटन के बाद उनके संबंध भारत से कैसे हुए या भारत के साथ कैसे रहे। यहाँ पर हम ये देखेंगे कि भाई भारत ने तो अपने संबंध रूस के साथ सबसे ज़्यादा गहरे किए, क्योंकि हमें हमारा जो प्रतिद्वंदी है कहीं ना कहीं अमेरिका भी है, क्योंकि अमेरिका कभी किसी का सगा हुआ नहीं है, ये भारत हमेशा से जानता है। तो भारत ने अपने संबंध जो है रूस के साथ गहरे संबंध स्थापित किए और यहाँ पर जो भारत के रूस के साथ संबंध भी स्थापित हुए हैं, उनको जनता का भी समर्थन प्राप्त है। एक तो समर्थन, एक सबसे पहला समर्थन ये है कि यहाँ पर जो आर्य बोले जाते हैं, आप आर्यों के बारे में आपने सुना होगा, वो इसी क्षेत्र से आए थे। तो वो आर्य वाली संस्कृत जो हमारी जो है, तो उस संस्कृत की वजह से भी हम ये मानते हैं कि हम लोग, एक तो हमारा जो भौगोलिक क्षेत्र है और हम जो हमारी जो नस्ल है वो कहीं ना कहीं जो रसिया से जो आर्य, आपने सुना होगा, आर्य वर्ड सुना होगा, तो वो जो हमारा जो नस्ल है वो नस्ल कहीं ना कहीं भारत में मिलती जुलती है, यानी कि हमारे भारत के लोगों का डीएनए कहीं ना कहीं इनसे भी मिलता जुलता है रसिया वालों से। एक तो वो है ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य। दूसरा परिप्रेक्ष्य यहाँ पर यह है कि यहाँ के लोग भी जो है बॉलीवुड को बहुत लाइक करते हैं, खास करके राज राज कपूर जी हैं यहाँ पर और आपके अमिताभ बच्चन हैं। तो यहाँ पर रूस में, पूर्व सोवियत संघ के बाकी गणराज्यों में घर घर जाने जाते हैं, हिंदी फिल्मों के गीत यहाँ पर सुने जाते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं। इन सब के बावजूद यहाँ पर रूस और भारत दो दोनों ऐसे एक देश हैं जो ये चाहते हैं कि दुनिया में किसी एक देश का आधिपत्य ना हो, जैसे अमेरिका जैसे देशों का केवल वर्चस्व ना हो, यहाँ पे बहुत सारे देश उभरे हैं। इसका रीजन, एक सबसे बड़ा रीजन पता है क्या है? देखिए, अगर अमेरिका जैसा एक शक्तिशाली देश होगा तो उसका परिणाम ये होगा कि अमेरिका अपनी तानाशाही दिखाएगा। बहुत सारे देश, बहुत जो यहाँ पर बहुत ध्रुवीय देश होंगे, बहुत सारे शक्तिशाली देश होंगे, तो क्या होगा, अमेरिका अपने आप बैलेंस में हो जाएगा, अमेरिका टकराने की हिम्मत नहीं करेगा, हिमाकत नहीं करेगा। तो यहाँ पर रूस और भारत दोनों का सपना बहुत ध्रुवीय विश्व का है, यानी कि यहाँ पर वही मानना है कि भाई अंतर्राष्ट्रीय फलक पर कई शक्तियाँ मौजूद हों, सुरक्षा की सामूहिक जिम्मेदारी हो, क्षेत्रीयता को बढ़ावा मिला मिले, अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों के, के लिए समाधान के लिए बातचीत हो। तो इस तरह का हम दोनों के विचार सामान मिलते जुलते हैं हमारे और रसिया के।
तो हमने और रसिया ने यहाँ पर मिलकर यहाँ पर 2001 में भारत और रूस के सामरिक समझौते हुए हैं। ऐसे करके 80 द्विपक्षीय दस्तावेजों पर हस्ताक्षर हुए हैं और वर्तमान में भी बहुत सारे हस्ताक्षर हमारे आदान प्रदान वगैरह जो सब हुए हैं, तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। इसके अलावा रूस के जो परमाणु या फिर रूस के जो हथियार वगैरह हैं उनकी भारत सबसे ज़्यादा खरीदारी करता है। तो कहीं ना कहीं रूस को इस बात का भी यहाँ पे फायदा मिलता है कि भारत रूस का दूसरा सबसे बड़ा खरीदार देश भी है, ठीक है। इसके अलावा भारत जो है तेल वगैरह आयात भी इस क्षेत्र से करता है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी ऊर्जा की जो ज़रूरतें हैं वो भी रूस से पूरी हो जाती हैं, तो इसलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं ज़रूरत है रूस की। और कहीं ना कहीं हम कहीं आपदा वगैरह में जब फंसे होते हैं तो भी रूस ने हमारा समर्थन किया है। देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कहानी है, जिस समय इसरो का गठन किया गया था, जिस समय जो है हमारे यहाँ रॉकेट कार्यक्रम चलाने की बात की जा रही थी, तो हमने पश्चिमी देशों से जब सहायता मांगी थी तो पश्चिमी देशों ने हमारा बड़ा मजाक उड़ाया था। अगर आप आर्टिकल वगैरह अखबारों में पढ़ते हो तो आपको पता होगा, पश्चिमी देशों ने हमारे भारत का बड़ा मजाक उड़ाया था कि भारत वाले ऐसे गरीब मुंह के नंगे देश वाले ये भी रॉकेट उड़ाएंगे, ये भी जो आकाश अंतरिक्ष तक जाने का सपना देख रहे हैं। उस समय एकमात्र देश रसिया ही था जिसने हमें क्रायोजेनिक रॉकेट दिया था, जिसकी वजह से हमारे सैटेलाइट लॉन्च हो पाए। समझ रहे होंगे आप। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं रसिया का हमारा एक बहुत बड़ा योगदान है, रसिया का हमारे साथ एक बहुत बड़ा संबंध भी है। और आपके देश में कुछ बड़े-बड़े उपक्रम वगैरह भी हैं, उन उपक्रमों को स्थापित करवाने में भी रसिया का योगदान है। जैसे सोवियत संघ के समर्थन से आपका भिलाई इस्पात संयंत्र, बोकारो इस्पात संयंत्र, विशाखापट्टनम वाला संयंत्र, इसके अलावा जो आपका भेल जैसे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, तो ये सब जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं सोवियत संघ की आर्थिक और तकनीकी सहायता से ही ये स्थापित हो पाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, और भारत में जब विदेशी मुद्रा की कमी थी तो सोवियत संघ ने रुपए को माध्यम बनाकर भारत के साथ व्यापार किया है। तो इस तरह से आप देखेंगे कहीं ना कहीं रसिया जो भारत के लिए इंपॉर्टेंट है। 1971 का पाकिस्तान युद्ध हो, उसके बाद भारत ने 20 साल के लिए एग्रीमेंट किया था, ये भी आपको पता होगा आपका। सैन्य सहायता के लिए, सैन्य साजो सामान के लिए, सैन्य टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी की ये भारत के लिए इंपॉर्टेंट है। संस्कृति, ये देखिए यहाँ पर सारे एस्पेक्ट इसी चार पॉइंट पाँच पॉइंट में कवर कर दिए हैं, आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सैन्य रूप से, सांस्कृतिक रूप से, और ये सब बातें आप पढ़ चुके हैं। इसी के साथ आपका चैप्टर यहाँ पर ये कंप्लीट हो जाता है। देखिए कुछ नहीं है, आपको कहानी पता होनी चाहिए कि भाई कहानी कहाँ से स्टार्ट हुई है, कहानी का मूल अर्थ क्या निकल कर आया है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे सोवियत संघ का विघटन क्यों हुआ, विघटन का मूल रीजन क्या रहा, और विघटन होने के बाद भी कैसे करके जो स्वतंत्र गणराज्य बन बने थे उन गणराज्यों में भी स्थिति एकदम खराब हो गई है। किस तरह से वो गणराज्य जो है प्रॉपर प्लानिंग के अभाव में जो है वो गणराज्य कहाँ कहीं ना कहीं गृहयुद्ध की चपेट में आ गए हैं, वो भी आपने पढ़ा है। तो I hope आपके मन में बहुत सारे डाउट जो थे वो क्लियर हो चुके हैं। देखिए आप लोगों से मैं फिर से गुजारिश कर रहा हूँ, मैं आप लोगों से फिर से कहना चाह रहा हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट आए उन्हें आप अपने स्तर से अब आप नोट कर लीजिए। देखिए अब मैं आप लोगों के सामने अपने हाथ जोड़ रहा हूँ कि अब आपको थोड़ा सा अपने स्तर पर भी थोड़ा सा नोट्स बनाने सीखने होंगे।
अब तक मैंने पूरा एक एक लाइन लिखवाई है, मानता हूँ एक एक लाइन। देखिए जहाँ तक मेरे जो जो जहाँ पर इंपॉर्टेंट था वहाँ वहाँ मैंने एक एक लाइन लिखवाई, लेकिन जहाँ पर अब अब क्या है, अब मैं यहाँ पर वही चीज़ें चीज़ों को हाईलाइट कर देता हूँ, चीज़ों के ऊपर अंडरलाइन कर देता हूँ और आपको बता देता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है। तो आप अपने हिसाब से अब आप नोट्स बना लीजिए। अब आप मेरे ऊपर इतना ज़्यादा निर्भर ना रहें, मेरा मानना यही है, क्योंकि मेंस वाले सब्जेक्ट जब मैं स्टार्ट करूँगा तो वहाँ पर मैं लाइन बाई लाइन नोट्स नहीं बनवा पाऊँगा। तो I hope आपको ये लेक्चर लेक्चर पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।